हेलो फ्रेंड्स, मैं हिमांशु थापा एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं pw upsc wallah में। दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं नेत्रा सीरीज, और नेत्रा सीरीज में हम लोग करने वाले हैं अराउंड 50 क्वेश्चंस के आसपास, जिसमें हम लोग कवर करेंगे वीकली न्यूज को। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं और आपकी स्क्रीन पे है ये पहला क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन कह रहा है which of the following publishes the climate investment opportunities in India cooling sector report. तो एक रिपोर्ट आई है जिसका नाम है climate investment opportunities in India cooling sector. ये किसने रिलीज करी है? World bank, NITI Aayog, UN environment finance initiative या ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। तो इसका आंसर करेक्ट है क्या? इसका आंसर करेक्ट है वर्ल्ड बैंक। ठीक है, इसका आंसर वर्ल्ड बैंक है। देखिए वर्ल्ड बैंक ने जो ये रिपोर्ट एनालाइज करी है, ये इसका बेसिस जो रहा है वो है इंडिया कूलिंग एक्शन प्लान, जो कि इंडिया में लॉन्च हुआ 2019 में। ठीक है, उसी बेसिस पे पूरी रिपोर्ट, उसी पर एनालिसिस है। ठीक, अब देखिए यहां पर एक चीज समझिएगा कि इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज जो है वो तीन सेक्टर में, कंस्ट्रक्शन, कोल्ड चेन और रेफ्रिजरेंट्स जो है उनमें है। ठीक है, और ये जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है इन तीन सेक्टर्स में, they have the potential to reduce green house gas emission. ठीक है, तो ये जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है ये ग्रीन हाउस गैस एमिशन को क्या करेगा? ये रिड्यूस करेगा, मतलब कि जो हरित गृह गैस है उनको कम करेगा। ठीक है, दूसरी चीज ये जनरेट करेगा 3.7 मिलियन जॉब्स। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि लगभग 3.7 मिलियन जॉब्स जो है यहां पर आपकी जनरेट होंगी। इसके अलावा आप चीज समझिएगा, यहां पर एक वर्ड आया है हीट स्ट्रेस। ठीक है, आप जानते हैं हीट स्ट्रेस जो है वो आने वाले सालों में, आने वाले सालों में क्या होने वाला है, उससे उससे लगभग 2 से लेके 3 डिग्री राइज होने वाला है हमारा टेम्परेचर। मतलब हीट स्ट्रेस जो है वो ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने वाला है। इसके साथ ही साथ याद रखिएगा कि 34 million people, around 34 million people in the country might lose their jobs. याद रखिएगा इतने लोग जो हैं उनकी जॉब जा सकती है because of what? Because of heat stress. आप कहेंगे ऐसे कैसे भाई? हीट स्ट्रेस की वजह से लोगों का जो पोटेंशियल है काम करने का, जो उनकी कैपेबिलिटीज है, जो कैपेसिटी है, वो कम हो जाती है। ठीक है, टेम्परेट रीजन के जो लोग हैं, जो आपके ठंडे प्रदेश, शीतोष्ण कटिबंध, टेम्परेट रीजन के जो लोग होते हैं, उनके अंदर, उनके अंदर हीट को झेलने की इतनी आप कह सकते हैं कैपेसिटी नहीं होती है, और कैपेसिटी नहीं है तो उनकी प्रोडक्टिविटी में क्या आएगा? प्रोडक्टिविटी में कमी आएगी, भाई थके आ रहे होंगे तो दिक्कत आएगी। ठीक है, इंडिया कूलिंग एक्शन प्लान के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं क्योंकि यहां से क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, क्या है इंडिया कूलिंग एक्शन प्लान? ये लॉन्च हुआ था 2019 में, और इसको लॉन्च किसने करा था? तो ministry of environment forest and climate change. ठीक है, इसने जो है, इस मिनिस्ट्री ने लॉन्च करा क्या, मतलब इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग बोलते हैं M O E F C C। ठीक है, तो ये मिनिस्ट्री है जिसने लॉन्च करा। इसके उद्देश्य क्या थे, ऑब्जेक्टिव क्या थे? देखिए इसका उद्देश्य ऑब्जेक्टिव जो है बड़ा सिंपल सा ऑब्जेक्टिव है इसका। इसका ऑब्जेक्टिव बड़ा सिंपल था। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि ये जो रेफ्रिजरेंट है, ठीक है, जो आपके ठंडा करने वाली चीजें होती है बेसिकली हिंदी में अगर आप समझना चाहे तो उसकी डिमांड को कम करना चाहते हैं। यहां पर ये 25 से लेके 30% की डिमांड जो है उसको कम करना चाहते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि आप जानते हैं जो रेफ्रिजरेंट है उसमें एच एफ सीज यूज होते हैं, हाइड्रोफ्लोरो आपका कार्बन यूज होते हैं, ठीक है। तो इससे होता क्या है, इससे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। इसके अंदर ये ग्रीन हाउस गैस है, है ना, एच एफ सी जो है, जो एस एफ सी है हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, वो क्या है, वो ग्रीन हाउस है और उसकी वजह से आपका गर्मी बढ़ती है। तो ये क्या करने वाले हैं, ये फ्रिज की ही, रेफ्रिजरेटर्स की ही डिमांड कम करना चाहते हैं। कितना, 25 से 30% बाय 2037-38, ठीक है। दूसरी चीज, ये रिड्यूस करना चाहते हैं cooling demand, AC cooling demand मतलब एसी आपके हो गए, उसमें भी आपका क्या यूज हो रहा है, उसमें भी आपका हाइड्रोफ्लोरोकार्बन यूज हो रहे हैं, ठीक है। और इस सेक्टर की डिमांड को कम करना चाहता है 20 से लेके 25% तक, कब तक, 2037-38 तक, ठीक है, मतलब 2037 से 38 तक। दूसरी चीज यहां पर ये जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन हो रहा है, जो हरित ग्रह गैस एमिशन हो रहा है, उसको कम करना चाहता है। और कितना टन कम करना चाहता है, तो 213 मैट्रिक टन। और 213 मैट्रिक टन कब तक कम करना चाहता है, 2040 तक कम करना चाहता है। बेसिकली कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसका दो हज़ार दो सौ तेरह मैट्रिक टन ये कम करना चाहता है, ठीक है। इसके बाद ये जो कूलिंग एनर्जी है उसको, उसकी रिक्वायरमेंट को भी कम करना चाहता है बाय हाउ मच, 25 से लेके 40% तक, एंड बाय when, तो 2037 से 38 तक अगेन, ठीक है। Recognise cooling and related areas as a thrust area of research under the national, है ना, साइंस एंड टेक प्रोग्रामेशन। तो ये चाहते हैं जो कूलिंग और कूलिंग रिलेटेड एरियाज हैं उस पर बहुत रिसर्च हो, ठीक है, ताकि कुछ ना कुछ अच्छी टेक्नोलॉजी आए जिससे ग्लोबल वार्मिंग हमारी कम हो, ठीक है। और यहां पर ट्रेनिंग एंड सर्टिफिकेशन ये देना चाहता है to around 1 lakh servicing sector technicians by 2022-23, ठीक है, जो कि साल आपका चल रहा है ये। तो ये था किसके बारे में, ये था आपका इंडिया कूलिंग एक्शन प्लान के बारे में। तो ये हमारी पहली न्यूज जबरदस्त आपके एनवायरमेंट के लिए न्यूज है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट आता है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। यहां पर आप देख सकते हैं कि कुछ स्टेटमेंट्स हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है the price of crude oil in India is based on, ठीक है, is based on a crude basket. याद रखिएगा एक क्रूड बास्केट है कंप्राइजिंग सौर ग्रेड, ठीक है, एक आपका सौर ग्रेड है, ठीक, सौर मतलब हिंदी में होता है खट्टा, ठीक, जिसमें आ रहा है आपका कौन सी कंट्रीज, ओमान और दुबई आती है बेसिकली। और एक आपका स्वीट ग्रेड है जिसमें आपकी ब्रेंट, ब्रेंट कंट्रीज आती है बेसिकली, ब्रेंट क्रूड ऑयल आता है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट बेसिकली क्या है आपका, सही है, ये स्टेटमेंट सही है, ठीक है, कि जो हमारा जो क्रूड ऑयल का प्राइस है वो दो चीजों पे बेस करता है, एक आपका सार ग्रेड पे, ठीक है, मतलब कि ओमान और दुबई का जो एवरेज है, और दूसरा स्वीट ग्रेड पे जो कि ब्रेंट क्रूड ऑयल है। भारत के बारे में बात करें, इंडिया के बारे में, ठीक है। दूसरा, Brent crude oil is Drilled from the Brent oil field which is located near Argentina in the Atlantic Ocean. तो ये क्या सही है? एकदम सही नहीं है। ये याद रखिएगा, ब्रेंट का जो संबंध है वो नॉर्थ सी से संबंध है इसका, ठीक है। इसका संबंध किससे है? नॉर्थ सी से संबंध है, जो कि यूरोप में देखने को मिलता है। तो ये स्टेटमेंट आपका गलत है। थर्ड स्टेटमेंट है Venezuela is the only organisation of petroleum exporting countries, ठीक है, मतलब कि ओपेक का ये केवल ऐसा राज्य है, ऐसी कंट्री है जो कि साउथ अमेरिका में है, जो कि कहां से है? जो कि साउथ अमेरिका से है। तो याद रखिएगा ये भी आपका स्टेटमेंट जो है, ये भी स्टेटमेंट आपका सही है, ठीक है। तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग। The Indian basket of crude oil represents a derived basket comprising sour grade, ठीक है, जिसमें ओमान और दुबई आता है, एंड स्वीट ग्रेड जिसमें ब्रेंट आता है, ठीक है, processed in Indian refineries in the ratio of 75 60, 75.62 is to 24 is point thirty eight during 2019 and 20, ठीक है। तो ये एक रेशियो है जिसमें हम लोग ज्यादा, ज्यादा जिसमें रेशियो में आपको वेटेज दिया गया है दुबई और ओमान वाले को, और कम वेटेज दिया गया है स्वीट, हमारे जो स्वीट बास्केट है उसको, स्वीट ग्रेड को, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट आपका सही है। Brent crude is mostly drilled from the North Sea oil fields, ठीक है, जिसमें ब्रेंट है आपका, फोर्टिस है, ओसबर्ग है और ओकोफिक्स है, ठीक है, इकोफिक्स या ओकोफिक्स, ठीक है। ये आपका कहलाता है क्या? बी एफ ओ ई, ठीक है, बी एफ ओ ई। और ये आपका स्टेटमेंट क्या हो गया? गलत हो गया, जो उसमें दिया हुआ था अर्जेंटीना वाली बात। दूसरी बात, ओपेक के बारे में अगर बात करें तो ओपेक आप जानते हैं एक परमानेंट इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब कि बहुत सारी इसमें कंट्रीज हैं, ठीक है, जिसमें 13 आपकी ऑयल एक्सपोर्टिंग डेवलपिंग नेशन है, 13, 13 हैं जो कि ऑयल एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। That coordinates and unifies the petroleum policies of the of its member countries, founded by 5 oil producing developing countries. याद रखिएगा इसको 5 कंट्रियों ने डेवलप करा था, इसको फाउंड करा था, और ये आपका इराक बगदाद में इसको 1960 में, सितंबर 1960 में इसकी फाउंडेशन रखी गई। इसका जो हेडक्वार्टर है वो ऑस्ट्रिया में है, वियना में, ठीक है। और यहां पर जो मेंबर कंट्रीज हैं वो देख सकते हैं आप, Algeria, Angola, Congo, Equatorial Guinea, Guinea, Gabon, ठीक है। ये जो, जो सारी कंट्रीज देख रहे हैं आप, Algeria, Angola, Congo, you know your Equatorial Guinea, Gabon, ये सब अफ्रीकन कंट्रीज है। Then you have you know Iran, Iraq, Kuwait, you know आपके यहां पर। अच्छा, इधर भी आपकी और कुछ कंट्रीज हैं, लिबिया, नाइजीरिया, फिर Saudi Arabia, United Arab Emirates और वेनेजुएला। तो वेनेजुएला को अगर आप देखेंगे तो ये एकमात्र ऐसी कंट्री है जो कि साउथ अमेरिका से। बाकी आप देख सकते हैं कि मिडिल ईस्ट एशिया की कंट्रीज हैं और आपके अफ्रीकन कंट्रीज यहां पर आपको नजर आ रही है। और कितनी है तो 13 है, ये याद रखिएगा 13 है, ठीक। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following indicators is used in the global multi dimensional poverty index which is developed by the Oxford Poverty and Human Development Initiative in association with the United Nations Development Programme.
तो यहां पर आपने देखा कि जो हम लोग बात करने वाले हैं यहां पर किसके बारे में, एमपीआई के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के बारे में, जो कि डेवलप करी जाती है किसके द्वारा, तो आप जानते हैं कि ये ओपीएचआई और यूएनडीपी के दोनों मिलके क्या करते हैं, इसको आप डेवलप करते हैं। इसमें जो है तीन आपका तीन डायमेंशंस होते हैं, तीन डायमेंशंस में इसमें जो है रिपोर्ट बनती है और इसके दस इंडिकेटर्स होते हैं। इसी तीन डायमेंशंस पे आपके दस इंडिकेटर्स रहते हैं। तो यहां पर यह पूछा हुआ है कि इनमें से कौन सा इंडिकेटर आपका कौन कौन सा है, तो चाइल्ड मोर्टालिटी है क्या, यस ये है। स्कूल अटेंडेंस है क्या, यस ये भी है। एसेट्स इसमें है, ये भी है। कुकिंग कुकिंग फ्यूल है, ये भी है। क्या इसमें एंटीनेटल केयर है, नहीं इसमें नहीं है। और इसमें सिक्स बैंक अकाउंट भी इसका आप कह सकते हैं इंडिकेटर नहीं है, इंडिकेटर नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा वन थ्री फोर फाइव। तो यहां पर कोई है ऐसा, यस, यहां पर देख सकते हैं हम बी ऑप्शन जो है, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, one two three sorry one three four five, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो गया। अब इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिए, थोड़ा समझ लीजिए। यहां पर multi dimensional poverty index is an index designed to measure acute poverty understood as a person's inability to meet minimum internationally agreed standards, ठीक है। तो बेसिकली ये डिसाइड करता है कि पॉवर्टी के बारे में बात करता है कि पॉवर्टी कितनी है, लोग कितने गरीब हैं, उसके बारे में बात करता है, ठीक है। यहां पर आपने जैसे देखा कि ये यूएनडीपी और ओपीएचआई, इसको ओपीएचआई ने इसको डेवलप कर रखा है। इसमें तीन डायमेंशन होते हैं जैसे मैंने बोला, और ये तीन डायमेंशन याद रख लीजिएगा, हेल्थ, एजुकेशन और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ठीक है। ये आपका है, आपको याद रखना है। यहां पर क्या याद रखना है, याद रखिएगा हेल्थ, एजुकेशन और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग आपको याद रखना है। दस इंडिकेटर इसमें है। पहला, अगर हम हेल्थ के, अच्छा दूसरी चीज कि ये जो इंडिकेटर्स हैं इनको इक्वल वेटेज दिया गया है, सबको बराबर वेटेज दिया गया है, ठीक है। तो जब रैंक आप निकालते हैं, इंडेक्स बनाते हैं, तो वेटेज में सब बराबर है। हेल्थ पे अगर बात करें हम तो हेल्थ में वन बाय सिक्स वेटेज इसे मिला है, जिसमें आता है क्या, चाइल्ड मोर्टालिटी और न्यूट्रिशन। क्या आता है, चाइल्ड मोर्टालिटी आता है, न्यूट्रिशन आता है। भाई जरूरी है ना, पोषक तत्व तो जरूरी है और देखना जरूरी है कि मृत्यु दर कितनी है, शिशु मृत्यु दर, ठीक है। एजुकेशन में अगर आप बात करेंगे यहां पर तो एजुकेशन में भी you know one by six equally यहां पर मेजर कर रखा है। ईयर्स ऑफ स्कूलिंग, एजुकेशन को हम कैसे देखते हैं, ईयर्स ऑफ स्कूलिंग कि कितना बच्चा जो है स्कूल गया, और child school attendance, child school attendance के बारे में यहां देखते हैं, ठीक है। उसके बाद स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के बारे में अगर हम लोग बात करें तो यहां पर सिक्स इंडिकेटर्स हैं और वन बाय एटीन, इसीलिए इसको क्या दे रखा है, वेटेज दे रखा है। कुकिंग फ्यूल इसमें आता है, सैनिटेशन इसमें आता है, ड्रिंकिंग वाटर आता है, इलेक्ट्रिसिटी आता है, हाउसिंग आता है एंड आपके एसेट्स आते हैं। तो ये जो है दस इंडिकेटर हैं। तो हम लोग ने इसका आंसर देख लिया। ये चीजें आपको जो है आपकी जबान पे याद होनी चाहिए, बड़ा हिट क्वेश्चन है, ठीक है। फिर चाहे एचडीआई हो और फिर आपका चाहे एमपीआई हो वो आपको याद होना चाहिए, मतलब ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स और मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के बारे में आपको मालूम होना चाहिए। यहां से क्वेश्चन बहुत बार आते हैं, ठीक है। अब in the context of genetically modified crops consider the following statement, ठीक है। तो यहां पर जीएम क्रॉप्स के बारे में बात हो रही है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है so far no GM crops have been approved for commercial cultivation, तो ऐसा गलत है, है ना। हम जानते हैं BT cotton, BT cotton commercially you know cultivation इसका कर सकते हैं बीटी कॉटन क्रॉप का। दूसरी चीज जीएम मस्टर्ड, ये आपका है क्या, ये है आपका DMH 11 contains genes of herbicide tolerance and preventing self pollination. तो यहां पर जो जीएम मस्टर्ड, जीएम मस्टर्ड जो है, ठीक है, धारा, धारा के बारे में बात हो रही है बेसिकली, जो बनाया गया है उसमें बेसिकली जीन्स डाले गए हैं किस चीज के, वो बच सके हर्बिसाइड से, हर्बिसाइड को टॉलरेट कर पाए और दूसरा सेल्फ पॉलिनेशन से बच पाए, ठीक। तो पहला स्टेटमेंट आपका गलत है, दूसरा स्टेटमेंट आपका सही है। इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं कि यहां पर जो मैंने आपको बात बताई कि कमर्शियल एक्टिविटी के लिए जीएम कॉटन है ना इन 2002 हम लोग अप्रूव कर चुके हैं। 2009 में बीटी ब्रिंजल भी आया था, 2009 में बीटी ब्रिंजल आया था, मतलब आपका जो बैगन है, ठीक है। लेकिन उसको क्या हुआ, उसमें विरोध प्रकट करा गया और विरोध प्रकट करके उसको कैंसिल कर दिया गया। तो ऑबरजीन जिसको बोलते हैं, एग प्लांट बोलते हैं या ब्रिंजल बोलते हैं, सब वही चीज है, है ना। चाहे तुम ऑबरजीन बोलो, चाहे एग प्लांट बोलो, चाहे ब्रिंजल बोलो, है सब बैगन, राइट। तो उसको क्या करा गया है, उसको रोक दिया गया जो 2009 में अप्रूव हुआ था, ठीक है। दूसरी चीज, धारा मस्टर्ड हाइब्रिड 11 जो मैंने बताया आपको, contains three genes, three genes from Bacillus amyloliquefaciens, जो कि ये क्या है, सॉइल बैक्टीरियम है। दूसरी चीज ये क्या कर रहा है, ये सेल्फ पॉलिनेशन के लिए क्या कर रहा है, सेल्फ पॉलिनेशन के लिए एक जीन इसमें बना रखी है और एक जीन जो है वो हर्बिसाइड टॉलरेंस के लिए बना रखी है। तो स्टेटमेंट सेकंड भी आपका सही है। अब आता है सुखताल लेक कहां पर है, तो सुखताल लेक जो आपका है ये है कहां पर, ये है नैनीताल में, उत्तराखंड में। ये कहां पर है, नैनीताल उत्तराखंड में है सुखताल लेक, ठीक है। तो सुखताल लेक के बारे में हमने यहां पर देख लिया। अभी रिसेंटली हुआ क्या है कि हाईकोर्ट जो हमारा है, ठीक है, जो उत्तराखंड का हाईकोर्ट है, recently directed the state to stop all construction activities on the lake bed, ठीक है। तो इसलिए ये न्यूज में रहा है। और ये याद रखिएगा सुखताल लेक जो है ये फ्रेश वाटर लेक है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट होता है कि फ्रेश वाटर है या सलाइन है, ये फ्रेश वाटर है, ठीक है, नैनीताल में। फिर है who among the following had called Patna the city of flowers, ठीक है। तो ये न्यूज में रहा है। देखिए पटना को जो सिटी ऑफ फ्लावर्स बोला था वो फाहीन ने बोला था अपने विवरण में, अपने जो इलस्ट्रेशन में उन्होंने बुक में लिखा, फाहीन ने बोला, ठीक है, इन्होंने बोला पटना को क्या, द सिटी ऑफ फ्लावर्स, ठीक है। तो इसके बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा हम लोग। Fahien wrote It in a record of Buddhist kingdoms, ठीक है, wherein he called Patna as the city of flowers. तो याद रखिएगा पहला जो आपको मैंने बताया ऑप्शन सी फाहिन, वो सही है। ब्रिटिश ट्रैवलर, यहां पर राल्फ फिच के बारे में बात है, तो राल्फ फिच ने क्या बोला है, Ralph Fitch came to Patna in 1586 and described it as a very long and great town with a flourishing trade in cotton, sugar and opium. याद रखिएगा यहां पर, यहां पर ओपियम के बारे में भी बात करी है, कॉटन के बारे में बात करी है और शुगर के बारे में बात करी है, ठीक है। तो ये इन्होंने बात करी थी राल्फ फिच ने 1586 में जब ये आए थे। इसके साथ साथ स्कॉटिश, अब इनका एक्सपीरियंस सुनिए, स्कॉटिश फिजिशियन जो थे जिनका नाम है फ्रांसिस बुचानन, ठीक है, इन्होंने क्या बोला, अनफ्लैटरिंग एक्सप्रेशन अपना दिया, ये खुश नहीं हुए, इन्होंने कहा difficult to imagine a more disgusting place, ठीक है, तो इन्होंने कहा इससे ज्यादा बेकार जगह को इमेजिन नहीं किया जा सकता। ये स्कॉटिश एक फिजिशियन थे, उन्होंने बोला। M Forster who made Bankipore a residential area within Patna the model for Chandrapur, the fictional town in a passage of India. तो इन्होंने क्या बात करी थी, इन्होंने बेसिकली एम फॉरेस्टर ने कुछ नहीं, इन्होंने चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट को जो है डेवलप करता, मॉडल उसका बनाया था। अब क्वेश्चन आता है आपका दूसरा, जो कि बात कर रहा है स्पॉटेड डियर की या चितल की, ठीक है, ये किसकी बात कर रहा है, स्पॉटेड डियर है, चितल की बात कर रहा है। तो स्पॉटेड डियर क्या हमारे शेड्यूल वन में आते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के? तो हम देखेंगे नहीं, ये नहीं आते हैं। लीस्ट कंसर्न में आते हैं, तो यस, ये आईयूसीएन के लीस्ट कंसर्न में आते हैं। It is native to Indian subcontinent, yes, ये जो है ये भारतीय उपमहाद्वीप में मिलता है। तो चीतल को देख लीजिए, शेड्यूल थ्री में आता है ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के, ठीक है। Species including in schedule three are, अब ये थोड़ा समझ लो, शेड्यूल थ्री में जो होते हैं, ठीक है, जो शेड्यूल थ्री में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में इंक्लूडेड होते हैं, उनमें क्या है, उन पे जो है उनको हंटिंग से प्रोटेक्ट करा जाता है, but the penalty for any violation is less compare to the first two schedules. अगर इसको मार दिया तो उतनी सजा नहीं मिलेगी जितनी आपको मिलेगी उन एनिमल्स में जो कि शेड्यूल वन में है और शेड्यूल टू में है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के, ठीक है। तो ये शेड्यूल थ्री में है तो उतनी इसमें सजा कड़ी नहीं मिलेगी। इसका मतलब ये नहीं कि तुम जाके हंटिंग करो या शिकार करो, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट जो है आपका गलत है, वहां पर शेड्यूल वन दिया हुआ है। आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्या है, लीस्ट कंसर्न है, तो दूसरा स्टेटमेंट सही है। और तीसरा स्टेटमेंट कि ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में मिलता है, ये भी सही है। अब यहां पर देखिए क्वेश्चन है आपका, consider the following pairs. Bannerghatta national park Karnataka में है, एकदम सही, बनरघट्टा नेशनल पार्क कर्नाटका में है, बेंगलुरु में है। कूनो नेशनल पार्क जो है ये कहां पर है, ये छत्तीसगढ़ में नहीं है। और क्या ये राजबरी जो आपका देख रहे हो नेशनल पार्क, ये छत्तीसगढ़ में है? तो कूनो नेशनल पार्क जो है वो मध्य प्रदेश में है और आपका राजबरी नेशनल पार्क जो है वो त्रिपुरा में है, ठीक है। तो केवल और केवल आपका यहां पर देख सकते हैं कर्नाटका वाला सही है, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है जीएसटी के बारे में। क्या कह रहा है जीएसटी के बारे में?
ये कहता है the GST collection is consistently increasing for the last five years. तो क्या वास्तव में ऐसा है? यार बीच में कोरोना भी तो आ गया था, आपको लगता है कोरोना के समय में आ, ये बढ़ा होगा जीएसटी कलेक्शन? नहीं बढ़ा जीएसटी कलेक्शन, तो ये स्टेटमेंट गलत है। कंसिस्टेंटली नहीं बढ़ रहा है, हाँ बढ़ा है लेकिन बीच में एक ड्रॉप आ गया कोरोना के टाइम पे। According to the hundred and first constitutional amendment act 2016, compensation to the states for loss of revenue on implementation of the GST will be provided for a period of five years। ठीक है, तो ऐसा बोला गया जब जीएसटी को लेके आए 2016 में, ठीक है, और कौन से अमेंडमेंट एक्ट से लेके आए, one hundred first constitutional amendment act से लेके आए, तो राज्यों ने इसका बहुत विरोध करा। तो केंद्र सरकार ने बोला कि आप इसको इंप्लीमेंट करिए, अगर इसको इंप्लीमेंट करने में आपको रेवेन्यू लॉस होता है, आपको जो है टैक्स कम मिलता है, उसके लिए भरपाई जो है वो केंद्र सरकार करेगी लगातार पांच साल के लिए। ठीक है, तो ये बात जो है एकदम सही है। तो आपका पहला स्टेटमेंट गलत है और दूसरा स्टेटमेंट इसमें सही है। ये आप देख सकते हैं डेटा दिया हुआ है, यहां पर आप डेटा देख सकते हैं कि 2020 और 21 वाला जो डेटा है इसमें आपकी गिरावट नजर आई है आपको। ठीक है, इंडियन इकोनॉमी पे क्या कह रहा है इसको थोड़ा सा समझ लीजिए। ये कह रहा है द परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स, जिसको हम पीएमआई बोलते हैं, is an index of the prevailing direction of economic trends in the manufacturing sector only. देखिए एक चीज मैं आपको बता दूं, जब भी कभी ऐसे वर्ड आते हैं ओनली, तो ये 99% जो होते हैं गलत होते हैं। ठीक है, तो यहां पर याद रखिएगा, यहां पर सर्विस सेक्टर भी होता है, यहां पर सर्विस सेक्टर भी है। ठीक है, तो एक चीज याद रखिएगा, मैं क्या बोल रहा हूं, the purchasing PMI is an index of prevailing direction of economic trends. ये इकोनॉमिक ट्रेंड्स जो है उसके बारे में बताता है दोनों मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और सर्विस सेक्टर का। यहां लिखा है ओनली, इसका मतलब ये गलत होगा आपका। ठीक है, the PMI indicates to the supplier how much inventory its customer have on hand which affects the production amount. ठीक है, तो यहां पर आपको मैं बता दूं, सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है आपका कि ये इंडिकेट करता है सप्लायर को कि कितनी इन्वेंट्री है उसके कस्टमर के पास, ठीक है, जो कि उसके प्रोडक्शन अमाउंट को अफेक्ट करेगी। अगर हमें पता चल जाएगा कि हमारे कस्टमर के पास कितना इन्वेंट्री बचा हुआ है, उसी हिसाब से हम क्या करेंगे, हम उत्पादन करेंगे, हम प्रोडक्शन करेंगे। तो सेकंड स्टेटमेंट ये है, देखते हैं ये सही है कि गलत है। If the PMI of the previous month is higher than the PMI of the current month, it represents that the economy is contracting. ठीक है, याद रखिएगा ये किसी भी देश की जो अर्थव्यवस्था है, इकोनॉमी है, है ना, उसको बता रहा है कि ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। कब कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, ऐसा ये बोल रहा है कि PMI of the previous month, जो हमारा पहला purchaser sorry purchasing managers index है, वो पहले मंथ का अगर हायर है, ठीक है, अपने करंट मंथ से, इसका मतलब हमारी इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। तो ये भी स्टेटमेंट देखते हैं हमारा सही है कि गलत है। तो यहां पर हम लोग बात करेंगे, जो मैंने आपको बताया कि ये मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर दोनों के लिए है, इसका मतलब पहला स्टेटमेंट आपका क्या है, गलत है। दूसरी चीज समझ लीजिए कि जो पीएमआई है, it consist of a diffusion index that summarizes whether market conditions as viewed by the purchasing managers are expanding, staying the same और कॉन्ट्रैक्टिंग। तो बेसिकली क्या बताता है पीएमआई? पीएमआई बताता है कि हमारी मार्केट जो है वो एक्सपैंड कर रही है, हमारी मार्केट वैसे ही है, सेम है, वैसे ही है, ना ही एक्सपैंड कर रही, ना ही कॉन्ट्रैक्ट कर रही या कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। तीन चीजों के बारे में यहां पर बताता है, ठीक है। The purpose of PMI is to provide information about current and future business conditions, ठीक है, to a company decision making, decision making you know unit, to a decision, जो कंपनी के डिसीजन मेकर्स होते हैं उनको बताता है ये, एनालिस्ट को बताता है और इन्वेस्टर्स को बताता है कि जो करंट और फ्यूचर बिजनेस कंडीशंस हैं वो कैसी हैं, ठीक है। इसके साथ यहां पर the purchasing manager index also allows the supplier to know how much inventory its customer has on hand. As a result it can affect the production amount generated by its client, ठीक है। इसका मतलब आप समझ रहे जो सेकंड स्टेटमेंट है वो एकदम सही है, ठीक। सेकंड स्टेटमेंट एकदम सही है कि इसमें ये बताता है कि जो कस्टमर है उनके पास कितना इन्वेंट्री है, मतलब कि उनके पास कितना अभी प्रोडक्ट बचा हुआ है। क्योंकि अगर उनके पास सोचिए उनको डिमांड है 40 यूनिट की, 100 यूनिट की, उनके पास 40 इन्वेंट्री में है, तो हम एज अ प्रोडक्शन यूनिट क्या करेंगे, 60 यूनिट उसके लिए बनाएंगे, ठीक है। तो हमको इंफॉर्मेशन मिलती है। दूसरी चीज, PMI is a number ranges from, PMI जो है इंडेक्स है ये, है ना, और इंडेक्स जो हमेशा होता है इसका स्कोर होता है, तो यहां पर इसकी स्कोरिंग क्या होती है, 0 टू 100 होती है। If a PMI is above 50% it represents an expansion. अगर ये 50% ठीक है से ज्यादा होता है तो ये क्या बताता है कि हमारी एक्सपैंड कर रही है इकोनॉमी। दूसरा एक चीज और है यहां पर, when compared to the previous month and if less than 50 then means a contraction. इसका मतलब ये है कि अगर आपका प्रीवियस मंथ का ज्यादा है पीएमआई इंडेक्स और करंट मंथ का कम है पीएमआई इंडेक्स, इसका मतलब ये है, सिंपल सी बात है कि हमारी इकोनॉमी जो है वो क्या हो रही है, हमारी इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। एक चीज और इसमें समझ लीजिएगा आप कि जो पीएमआई है, PMI is compiled by IHS market kit, ठीक है। ये चीज याद रखिएगा कि ये जो आईएचएस मार्केट किट है वो कंपाइल करती है। आईएचएस के बारे में अगर आपको मालूम हो, नहीं मालूम है तो बता दे रहा हूं मैं कि यहां पर आईएचएस जो है it is a part of S&P, ये जो है हमारा स्टैंडर्ड एंड पुअर ग्लोबल का पार्ट है, ठीक है, स्टैंडर्ड एंड ग्लोबल पुअर का पार्ट है ये। और इस किट में जो कंट्रीज हैं वो कितनी है, वो 40 है आपकी, ठीक, तो 40 कंट्री है। तो यहां पर आप देखेंगे, फिर से मैं जा रहा हूं क्वेश्चन पे, अगर क्वेश्चन पे हम फिर से जाएंगे तो यहां पर पहला स्टेटमेंट हमारा क्या है, गलत है, दूसरा स्टेटमेंट हमारा सही है और तीसरा स्टेटमेंट भी हमारा सही है, ठीक है।
तो अब हम लोग जो बात करने जा रहे हैं ये हमारा दूसरा क्वेश्चन है और यहां पर हम लोग बात करने जा रहे हैं टिग्रे रीजन की, ठीक है। ये न्यूज में रहा है, टिग्रे रीजन जो न्यूज में रहा है वो कहां पर है? क्या इराक में है, इथोपिया में है, सीरिया में है या इजिप्ट में है? तो यहां पर इसका करेक्ट आंसर जो है आपका वो क्या है, वो इथोपिया है। आइए देख लेते हैं यहां पर, यहां पर देखिए आप ये रीजन देख रहे हैं, ये इथोपिया कंट्री है यहां पर, और आपको जो ये रीजन दिख रहा है, this reason जिसको हाईलाइट कर रखा है अलग से, this is what, this is Tigray region. अब टिग्रे रीजन पे क्या क्वेश्चन आ सकता है? टिग्रे रीजन पे क्वेश्चन आ सकता है कि टिग्रे रीजन किसके साथ अपनी बाउंड्री शेयर कर रहा है, कौन सी कंट्री इसके साथ बाउंड्री शेयर कर रहा है। तो यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि ये टिग्रे रीजन जो है सूडान के साथ और इरिट्रिया के साथ अपनी बाउंड्री शेयर कर रहा है। ऐसे क्वेश्चन भी आपके आते हैं, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये न्यूज में क्यों है? Tigray region officially the Tigray national region state is the northern most regional state in Ethiopia. It is the homeland of Tigrayan people, ठीक है। It is mentioned in news because of conflict between Tigrayan rebels and Ethiopian National Defense Force. तो बीच क्या हुआ है, वहां के जो एथनिक लोग हैं उनका लगातार यहां पर क्या हुआ है, लगातार संघर्ष चल रहा है, रेबेलियन बन गए हैं वहां पर। फिर हमारा अब यहां पर एक और क्वेश्चन आता है आपका हाई ऑक्टेन फ्यूल पे, ठीक है। तो यहां पर आपको ये समझना है कि ये हाई ऑक्टेन फ्यूल क्या है, इस पे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। पहला स्टेटमेंट यहां पर स्टेटमेंट जो दिए हुए हैं देखिए उसमें, the high octane fuel has a higher resistance, ठीक है, यहां पर हायर रेजिस्टेंस की बात कर रहा है to auto ignition which allows the engine to have a higher compression ratio, ठीक है। ये एकदम सही बात है कि यहां पर हायर रेजिस्टेंस की वजह से यहां पर क्या होता है, हायर कंप्रेशन रेशियो आपका होता है। दूसरी चीज यहां पर सेकंड आपका जो है क्वेश्चन वो कह रहा है high octane fuels have higher efficiency than lower octane value, but high octane fuels vehicles have higher emission than those lower than those lower octane vehicles, ठीक है। तो यहां पर यार ये क्वेश्चन मार्क अब मैं मार्क कर रहा हूं, क्यों? क्योंकि यहां पर ये आपका गलत है प्रश्न, ठीक है। ये यहां पर क्या है आपको गलत है। यहां पर एमिशन कम होता है यार, हाई ऑक्टेन वैल्यू जो है उसमें एमिशन कम होता है, right. XP hundred is the country's first hundred octane petrol which is developed by Indian Oil, ठीक है। तो ये भी एकदम सही है आपका, मतलब कि सेकंड गलत है और फर्स्ट और थ्री आपका सही है, ठीक है। तो यही चीज यहां बोल रखी है कि higher octane rating means that your engine is more resistant to knocking, the engine pinching और rattling sound that comes as a result of premature ignition of the compressed fuel in one or more cylinders, ठीक है। तो यहां पर यह साइंटिफिक चीज है, मतलब यहां पर आप कह सकते हैं बेसिकली क्या है कि अगर आपका रेजिस्टेंस ज्यादा है तो याद रखिएगा कि जो आपका कंप्रेशनल रेट है वो ज्यादा होगा। तो स्टेटमेंट वन आपका जो है वो सही है। दूसरी चीज, जो vehicle vehicle manufacture using high octane fuel have lower emission, याद रखिएगा, ठीक है। एमिशन क्या होता है, लोअर होता है बेसिकली, इसके बाद Indian Oil has launch the country's first octane you know petrol called XP hundred, call XP hundred, ठीक है, and it is targeting what, it is targeted at high end cars and bikes. तो जो आपकी महंगी कार और बाइक्स हैं उनके लिए उनमें इसका यूज करा है इंडियन ऑयल ने, इसको इंडिया में लॉन्च करा है, ठीक है। Indian Oil celebrates 2 years of its high octane petrol that is XP hundred, ठीक है। तो स्टेटमेंट 3 आपका करेक्ट है। इसके तो यहां पर हम लोग बात बता दें आपको कि अब बात हो रही है इस क्वेश्चन में मीजल्स की, ठीक है। और यहां क्या दिया हुआ है, यहां पर दिया हुआ है कि measles is caused by a virus, अब यहां पर एक वेरियस के बारे में बात कर रहे हैं, belonging to the paramyxo virus, paramyxo virus family, ठीक है। तो यहां पर किसके बारे में बात हो रही है, पैरामॉक्सी फैमिली वायरस के बारे में बात हो रही है। ये एकदम सही है, ये याद रखिएगा एकदम सही है कि मीजल जिस वायरस से होता है वो किस फैमिली से बिलोंग करती है, तो पैरामॉक्सी वायरस है उससे बिलोंग करती है। दूसरा यहां पर प्रश्न क्या कह रहा है, दूसरा प्रश्न यहां, सॉरी दूसरा स्टेटमेंट यहां क्या कह रहा है, measles and rubella are caused by the same virus but have different symptoms. तो ये याद रखिएगा ये गलत है आपका, ये सही नहीं है। इनके डिफरेंट वायरस होते हैं, इनके डिफरेंट वायरस होते हैं। और दूसरी चीज यहां पर आपको याद रखना है कि इनके सिम्टम्स जो होते हैं, सिम्टम्स वो आपके सेम होते हैं। तो यहां पर रेड रैशेस आपको हो जाता है, रेड रैशेस हो जाते हैं आपको, ठीक है, आपके लाल लाल चकत्ते पड़ने लगते हैं बेसिकली बॉर्डर में, रैशेस होने लगते हैं। तो यही मीजल्स में भी होता है, यही आपके रुबेला में भी होता है, ठीक। तो सिम्टम्स तो एक जैसे हैं लेकिन वायरस अलग है। एक्चुअली रुबेला के जो वायरस होता है उसको बोलते हैं आर यू वी, ठीक है, इसका जो वायरस होता है that is known as what, R U V virus, ठीक है। तो ये चीज मैंने आपको यहां पर बता दी। अब हम लोग अगर देखेंगे यहां पर, इसका मतलब दूसरा स्टेटमेंट हमारा क्या है, गलत है, है ना। इसका मतलब ये क्या हुआ, ये दूसरा स्टेटमेंट हमारा गलत है, तो ओनली वन इज करेक्ट, ठीक। यहां पर यही दिया हुआ है, यही यहां पर समझाई हुई है बात, इसको हम लोग आगे फर्दर क्या लेके जाएं, मैंने सारी बातें आपको यहां पर बता दी हैं, ठीक है। तो अब हमारा अगर मैं बात करूं यहां पर जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है वसीनार अरेंजमेंट का, ठीक है। वसीनार अरेंजमेंट क्या है, तो पहली चीज, India will officially assume the chairmanship, chairmanship of Wassenaar arrangement in 2023, तो एकदम सही है, जनवरी में ऐसा हो रहा है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा है, it is the agreement to exchange the information on transfers of conventional weapons, ठीक है। तो जो कन्वेक्शनल वेपन्स होते हैं उसके बारे में यहां बात हो रही है, and dual use goods and technologies to control exports, ठीक है। तो याद रखिएगा एकदम सही है, ये एक इसी प्रकार का आपका क्या है, अग्रीमेंट है। इसके बाद India is the founding member of Wassenaar arrangement, तो ये आपका गलत है। ये ऐसा होता तो तुम्हें न्यूज में सुनाई देता कभी, है ना, ऐसा गलत है। इंडिया ने ज्वाइन लेट करा है, 2017 में इंडिया ने बेसिकली ज्वाइन करा है। तो यहां पर यही बात दी हुई है इन्होंने, फर्स्ट जनवरी 2023 में एक साल के लिए क्या हो रहा है, एक साल के लिए हम लोग चेयरमैनशिप लेने वाले हैं, ठीक है। दूसरी चीज ये कि जो ये अग्रीमेंट है ये एक voluntary export control you know regime है, जहां पर मेंबर्स जो हैं वो क्या कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं इंफॉर्मेशन On transfers of what conventional weapons and dual use goods and technologies. ठीक है, तो दूसरा स्टेटमेंट सही था। और यहां पर आप देख सकते हैं कि इसका एस्टैब्लिशमेंट कहां हुआ है, इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ है जुलाई 1996 में हुआ है। ठीक है, India became a member of this arrangement in 2017, जो मैंने बताया आपको 2017 में। और इस समय इस अग्रीमेंट के अगर आप पार्टीज के बारे में बात करेंगे तो यहां पर बयालीस, बयालीस इसके मेंबर हैं। और इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो याद रखिएगा, सेक्रेटेरिएट कहां बना हुआ है, तो ये वियना में बना हुआ है। तो इसका सचिवालय, ठीक है, ये कहां बना हुआ है, सचिवालय या आपका जो सेक्रेटेरिएट है वो कहां बना हुआ है, वियना में बना हुआ है। ये इंपॉर्टेंट चीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Consider the following statement. India has collaborated with France on Kaziranga project, which is a part of larger Assam project on forest and biodiversity conservation. तो ये पहला स्टेटमेंट है आपका कि जो इंडिया है उसने फ्रांस के साथ कोलैबोरेट करा है, किसके लिए, काजीरंगा प्रोजेक्ट के लिए। ये बताया जा रहा है कि जो काजीरंगा प्रोजेक्ट है ये असम प्रोजेक्ट जो फॉरेस्ट एंड बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन पे है उसी का ये पार्ट है। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट कहता है क्या, Kaziranga national park was the first tiger reserve in India under project tiger. तो आपको मालूम होगा कि ये काजीरंगा है कि क्या है, आपको आंसर मालूम होगा। ठीक है, Manas river passes through the Kaziranga national park. तो वाकई में मानस रिवर पास होती है कि नहीं, चलिए हम लोग देख लेते हैं इसको। यहां पर आप जानते हैं कि अगर हम लोग बात करें पहले स्टेटमेंट की, तो पहला स्टेटमेंट हमारा एकदम सही है और वो बात करता है काजीरंगा प्रोजेक्ट जो है that is a part of larger Assam project on forest and biodiversity conservation for which the agency, है ना, the agence franchise de development AFD, जो नाम है एक्चुअली एजेंसी का, फ्रांस की, has committed a funding of 80.2 million pound, ठीक है, for 10 year project, for 10 year project between 2014 and 2024। तो ये बहुत पुराना प्रोजेक्ट है आपका। ठीक है, Kaziranga has been declared a tiger reserve since 2007, इससे पहले नहीं था। ठीक है, और वहीं आप बात करेंगे अगर जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की, जो कॉर्बेट नेशनल पार्क है वो 72, 73 में क्या था, हमारा टाइगर रिजर्व बन गया था। दूसरी चीज, मानस रिवर यहां से नहीं बहती है भाई, ठीक है, मानस रिवर यहां से नहीं बहती, यहां से रिवर जो बहती है उसका नाम है डिफ्लू रिवर। ठीक है, डिफ्लू रिवर जो है, डिफ्लू रिवर, ये डिफ्लू रिवर आपको याद रखना है काजीरंगा नेशनल पार्क से बहती है। ये क्वेश्चन आपके जो ये एक्सप्लेनेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो पीपीटी में आपको ये चीजें थोड़ी सी ध्यान देके आपको समझनी पड़ेगी। इसके बाद आता है Sangam literature was compiled under the royal patronage of which dynasty king. तो ये पूछा गया है कि संगम लिटरेचर जो है वो किस रॉयल पेट्रोनेज के अंडर में लिखी गई या हुआ। ठीक है, तो तीन हमारे संगम, तीन संगम हुए, तीन संगम हुए, ठीक है, और तीन संगम में जो हुए वो, वो पांड्या, पांड्या की जो डायनेस्टी थी, पांड्या डायनेस्टी, उस समय ये आपको मिलता है। पांड्या डायनेस्टी जो थी उस समय आपको मिलता है।
Sangam era is the period from the third century BC to the third century AD, है ना, मतलब लगभग 600 साल का दक्षिण भारत में, साउथ इंडिया में ये एरा रहा है। ठीक, Sangam literature compiled during that period flourished under the royal patronage of Pandya king of Madurai. याद रखिएगा पांड्या किंग ऑफ मदुराई। इसीलिए जो पहला संगम हुआ था वो कहां पे हुआ था? फर्स्ट संगम मदुराई में हुआ था। लेकिन सेकंड संगम जो है, सेकंड संगम वो भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए याद रखना, जो कि कहां हुआ था? कपाडापुरम में हुआ था। कपाडापुरम में याद रखिएगा यहां पर एक रचना बड़ी ही फेमस रचना है जिसको बोलते हैं तोलकापियम। ठीक है, तोलकापियम जो है आपकी वो किसने लिखी थी? यहां पर तोलकापियार ने लिखी थी। तोलकापियम तोलकापियार ने लिखी थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, थर्ड संगम जो था अगेन मदुराई में हुआ था। तो याद रखिएगा ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं। क्या क्वेश्चन आ जाएगा कि संगम जो है, संगम मदुरई में ती, तीन संगम हुए, तीनों मदुरई में हुए, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। तो आंसर वो क्या होगा? स्टेटमेंट गलत होगा, दो हुए फर्स्ट और सेकंड, तो ये आपको याद रखना है यहां पर। ठीक है, इसके बाद आपका प्रश्न आता है क्या, which of the following is emitted in the flue gas from the coal filtered power plant. ठीक है, तो आप जानते हैं कि जो कोल फिल्टर पावर प्लांट्स होते हैं इनमें फ्लू गैस निकलती है। ठीक है, जो आपका प्रोडक्शन के बाद जो फ्लू गैस है उनमें कौन कौन से आपके जो गैसेज है वो निकलती हैं। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो क्या सल्फर डाइऑक्साइड निकलती है? तो answer is yes. Nitrogen nitrous oxide निकलती है, yes. Mercury, lead, yes. Arsenic, cadmium, yes. तो ये एलिमेंट्स निकलते हैं और कुछ गैसेस भी आपकी क्या है यहां पर निकलती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? सभी, all, all of the above answer हो जाएगा आपका। ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि आपका आंसर क्या है, D, all of the above. Cold fire, coal fired, sorry not coal fire, coal fired power plants are a major source of emission for a number of air pollutants, that is what SO2, ठीक है, which is your you know sulphur dioxide, फिर ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन जिसमें हमने नाइट्रस ऑक्साइड देखा है, ठीक है, particulate matter, hydrochloro hydrochloro acids, है ना, HCl हो गया आपका, HF हो गया, मरकरी हो गया, ठीक है, and so on, cadmium, cadmium, arsenic, arsenic सब कुछ इसमें रहता है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कैडमियम, आर्सेनिक सारे यहां पर दिए हुए हैं आपका। ठीक है, तो ये सारे पॉल्यूटेंट्स हैं, इसको एक बार आप देख लीजिएगा पीपीटी में, याद कर लीजिएगा। In the context of the Israel and Palestine, sometimes West Bank is mentioned in the news. West Bank is located on the bank coast of कहां पर? जो वेस्ट बैंक है, जो न्यूज में बार बार आता है वेस्ट बैंक, ये वेस्ट बैंक बेसिकली कहां पर है? ठीक है, तो याद रखिएगा 90% लोग इसको यहां पर मार्क करेंगे, लेकिन ये गलत हो जाएगा। जॉर्डन रिवर, जॉर्डन रिवर जो है, जॉर्डन रिवर के बैंक पे ये है। तो इसको देख लेते हैं मैप में, ये देख सकते हैं आप क्या है, ये आपका दिख रहा है आपको क्लियरली कि ये हमारा है वेस्ट बैंक। ये क्या है? ये है हमारा वेस्ट बैंक। ठीक है, और वेस्ट बैंक देख सकते हैं यहां से रिवर आ रही है, this is what, this is Jordan, this is what, this is Jordan river, ये जॉर्डन रिवर है। ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि ये जॉर्डन रिवर में है।
तो अब यहां पर हम लोग जो है नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो बात कर रहा है with reference to National Commission for Backward Classes, जिसको हम बोलते हैं एनसीबीसी। ठीक है, तो यहां पे क्या दिया हुआ है, यहां पे दिया हुआ है पहला स्टेटमेंट इसके लिए कि NCBC became a constitutional body after the 102nd Constitutional Amendment Act 2018। ठीक है, तो ये पहला स्टेटमेंट है। अब ये सही है कि गलत है ये हमको देखना पड़ेगा। दूसरा स्टेटमेंट यहां पर है the tenure of the chairperson of the commission is fixed at 6 years और up to age of 65 years whichever is earlier. ठीक है, तो मतलब यहां पे टेन्योर बोला गया है कि यहां पर 6 ईयर टेन्योर होता है या 65 साल की एज होती है, जो भी पहले आ जाए वही होता है। ठीक है, तो यहां पर देख लेते हैं हम लोग क्या दिया हुआ है। यहां पर आप देखेंगे तो ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि recently Hansraj Ahir assumes the charge of NCBC chairperson. ठीक है, तो याद रखिएगा यहां पर हंसराज अहिर जो हैं उन्हों उनको क्या बनाया गया है, उनको बनाया गया है हमारा एनसीबीसी का चेयरपर्सन। अब यहां पर बात समझिए, following the hundred and second Constitutional Amendment Act 2018, NCBC became a constitutional body established under the Article 338B of the Indian Constitution. इसका मतलब पहला स्टेटमेंट आपका सही था। दूसरा स्टेटमेंट इसका क्या है, the chairperson, vice chairperson and the other members of the commission shall be appointed by the president, shall be appointed by the president. The conditions of service and tenure of office shall be decided by president. तो it is nowhere mention कि वो 65 साल की आयु होनी चाहिए उसमें एनसीबीसी में उसके चेयरपर्सन की, और या पैंसठ आप कह सकते हैं कि वहां पर जो टेन्योर है उसके टेन्योर के बारे में कुछ नहीं है, ये प्रेसिडेंट डिसाइड करेगा। इसका मतलब सेकंड स्टेटमेंट जो था वो क्या है, वो आपका गलत है। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में, और नेक्स्ट क्वेश्चन में अगर हम लोग देखेंगे तो it is with reference to Great Indian Bustard. ठीक है, क्या लिखा हुआ है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में, हमेशा ये न्यूज में रहता है। पहला स्टेटमेंट कह रहा है power transmission lines are the most significant reasons for the decline of the Great Indian Bustards population. तो हम लोग इसको देखेंगे क्या है ये। ठीक है, इसमें ये कह रहा है कि जो पावर ट्रांसमिशन लाइंस हैं उसकी वजह से बहुत सारे हमारे जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की पॉपुलेशन है वो क्या हो रही है, पॉपुलेशन कम हो रही है। ठीक है, it is listed as critically endangered on IUCN red list but included in the schedule 3 of Indian Wildlife Protection Act 1972, which provides less protection than schedule 1 and 2. इससे पहले भी हम लोगों ने देखा अभी कि शेड्यूल 1 और 2 से ज्यादा आपका कम, सॉरी शेड्यूल 1 एंड 2 से कम प्रोटेक्शन आपको मिलती है किसमें, शेड्यूल 3 में, अगर आप वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के में आते हैं, और ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। तो देखते हैं ये सही है कि गलत है। The GIB population, Great Indian Bustard population is confined mostly to Rajasthan and Gujarat. ठीक है, तो ये थर्ड स्टेटमेंट है कि ये गुजरात और राजस्थान में। अब यहां पर आप देखिए पहला स्टेटमेंट क्या है, पहला स्टेटमेंट जो हमने देखा, there are several threats that have led to the decline of GIB population. However, power line seems to be the most significant. तो पहला स्टेटमेंट जो आपका है, पहला स्टेटमेंट इसका मतलब करेक्ट है। There have been studies in different parts of the world where bustard populations have shown high mortality because of power lines such as Denham's bustard in South Africa and the great bustard in Spain. ठीक है, तो ऑलरेडी यहां पर रिसर्च हुई है और उसमें देखा है कि बहुत ज्यादा डिक्लाइन आपको नजर आ रहा है। ठीक है, किसकी वजह से? पावर लाइन की वजह से। जो पावर लाइन जाती है, जो पावर लाइन जाती है उसकी वजह से ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है उनकी पॉपुलेशन कम हो रही है। There was a petition filed in Supreme Court against the deaths of the Great Indian uh, Bustards due to power transmission lines. A special bench of the Apex Court led by Chief Justice D.Y. Chandrachud is the is hearing the petition. तो याद रखिएगा ये कि ये न्यूज में इसीलिए है, ये न्यूज में इसीलिए है और जो चंद्रचूड़ हैं वो इसकी पिटीशन को हेयर कर रहे हैं। Listed in Schedule 1 of the Indian Wildlife Protection Act 1972 in Appendix 1 of CITES as critically endangered in the IUCN Red List. तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड तो है, लेकिन उसके साथ साथ ये भी बात याद रखिएगा कि ये जो है शेड्यूल वन में है, ना कि शेड्यूल आपका थ्री में है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट क्या हुआ, सेकंड स्टेटमेंट आपका गलत हो गया जहां पर शेड्यूल थ्री दिया हुआ था। Historically, uh, the GIB population was distributed among 11 states in Western India, but today the population is confined mostly to Rajasthan and Gujarat. तो पहले तो ये ग्यारह ग्यारह आपके राज्यों में वेस्टर्न इंडिया के मिलते थे, लेकिन अब जो है मोस्टली आपका ये कहां पर है, गुजरात में है और राजस्थान में है। ठीक है, तो स्टेटमेंट थ्री भी जो है हमारा वो करेक्ट था। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। स्टबल बर्निंग, स्टबल मतलब जो आप देखते हैं पराली जिसको बोलते हैं, स्टबल बर्निंग जो आपका हार्वेस्ट के बाद बच जाता है। Stubble burning is one of the causes of air pollution in recent times. What would be the alternative use for stubble? ठीक है, तो यहां पर बोला गया कि स्टबल को हम कैसे यूज कर सकते हैं, क्या हम उनको मैन्योर की तरह यूज कर सकते हैं, या स्टबल जो हम जला दे रहे हैं उसको क्या हम पैकिंग मटेरियल में किस तरह यूज कर सकते हैं, या उससे हम पेपर बना सकते हैं, या बायो एथेनॉल उससे हम बना सकते हैं, या कोई पेलेट जो होती हैं गोलियां छोटी छोटी वो बना सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर आप देखिएगा कि it can be use in different ways like cattle feed, हम कैटल फीड के लिए यूज कर सकते हैं स्टबल को। ठीक है, कंपोस्ट मैन्योर मतलब मैन्योर के लिए कर सकते हैं। रूफिंग इन रूरल एरियाज, तो ग्रामीण क्षेत्रों में जो छत होती है छत पे इसको हम लगा सकते हैं। बायोमास एनर्जी बना सकते हैं, बायो एथेनॉल भी बना सकते हैं। मशरूम कल्टीवेशन के लिए इसको यूज कर सकते हैं, पैकिंग मटेरियल में इसको यूज कर सकते हैं, फ्यूल के रूप में यूज कर सकते हैं, पेपर के रूप में, बायो एथेनॉल के रूप में इसको हम यूज कर सकते हैं। ठीक है, use as combustion material, pellets mixing with plastic and industrial production etcetera, मतलब बहुत तरीके से हम यूज कर सकते हैं। तो इससे पहले जो आपका दिया हुआ है क्वेश्चन में, मतलब हम सारा जो दिया हुआ है ये सभी तरीके से यूज कर सकते हैं। वन टू थ्री फोर फाइव सारे इसके ऑप्शन सही है, मतलब ऑप्शन डी इसका सही है। ठीक है, अब आपका क्वेश्चन क्या है? Recently the Semeru volcano is in the news due to its eruption. Semeru volcano is located where? तो सुमेरु कहां पर है? हवाई में है, फिलीपींस में है, इंडोनेशिया में है या इक्वेडोर में है? तो याद रखिएगा सुमेरु जो है वो आपका पड़ता है कहां पर? वो पड़ता है आपका इंडोनेशिया में, ठीक है। ये याद रखिएगा जो टॉलेस्ट माउंटेन, ये कहां का है? ये टॉलेस्ट माउंटेन है, जावा आइलैंड का टॉलेस्ट माउंटेन है और ये इंडोनेशिया में पड़ता है, ईस्टर्न पार्ट में पड़ता है इंडोनेशिया के, ठीक है। और ये ऑब्वियस सी बात है, जो हमारा पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है, पैसिफिक ओशन के पास जो भी वॉल्केनोज मिलते हैं, इतने सारे वॉल्केनोज मिलते हैं, उनमें से एक ये भी है, उनमें से एक ये भी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब बात कर रहे हैं किसके बारे में? अब हम बात कर रहे हैं चीता के बारे में। The cheetah is completely wiped out from India mainly due to over hunting and habitat loss. तो वाकई में ऐसा था क्या? दूसरा, Namibia has the world's largest population of cheetahs, तो ये भी देखना पड़ेगा। Asiatic cheetah is unlisted as vulnerable, as vulnerable on the IUCN red list, ठीक है, तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए। चलिए देखते हैं हम लोग स्टेटमेंट्स को। पहला स्टेटमेंट आप देख लीजिए, cheetah, international cheetah is celebrated on fourth of December, इसीलिए न्यूज में रहा है every year since 2010। The cheetah is the only large carnivore that got completely wiped out from India mainly due to over hunting and habitat loss, ठीक है। आपने जंगल काट दिए, आपने जितने बच्चे तो उसका शिकार कर दिया और उसकी वजह से ये खत्म हो गए। तो स्टेटमेंट वन जो हमारा था वो सही था। The majority of cheetah population lives in South Africa, Namibia, Botswana and Namibia have the highest population, ठीक है। इसका मतलब जो स्टेटमेंट टू है वो भी हमारा सही है। Recently eight cheetahs have been transferred to Kuno National Park MP, Kuno National Park MP में है, फ्रॉम नामीबिया, नामीबिया से ही हम लेके आए हैं, ठीक है। The Asiatic cheetah is critically endangered, whereas African cheetah is vulnerable, is in vulnerable category, ठीक है। तो जो हमारा थर्ड स्टेटमेंट था वो हमारा क्या है, वो हमारा गलत है। वनरेबल में क्या है? वनरेबल में अफ्रीकन चीता है, ना कि हमारा एशियाटिक चीता। एशियाटिक चीता क्या है? एशियाटिक चीता आप जानते हैं यहां पर क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। एशियाटिक चीता क्या है? क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ठीक। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट, तो अब यहां पर देखेंगे हम लोग दूसरा क्वेश्चन है डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का, ठीक है। यहां पर क्या है, यहां पर स्टेटमेंट कह रहा है his death anniversary is referred to as Mahaparinirvan Diwas, ठीक है। ये देखते हैं ये सही है कि नहीं, ये वास्तव में सही है, ठीक है। अभी आप जानते हैं प्रधानमंत्री मोदी जो है इन्होंने होमेज भी दिया था इनको, ठीक है, सिक्स दिसंबर को। He won the first Lok Sabha election and was included in the cabinet as law minister. तो याद रखिएगा यहां पर ये जो है ये लोकसभा से नहीं आए थे, ये राज्यसभा से आए थे, ठीक है। इसको देखते हैं आगे। He was awarded India's highest civilian honour the Bharat Ratna posthumously, ठीक है। तो ये तो स्टेटमेंट ठीक है, आप सब जानते हैं, तो इनको देख लेते हैं, थोड़ी सी बात समझ लेते हैं अंबेडकर साहब के बारे में। सिक्स दिसंबर को हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने होमेज दिया है डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर को, और जिस दिन को हम बोलते हैं क्या, Mahaparinirvan Diwas and recalled his exemplary service to our nation. तो ये पहला स्टेटमेंट जो है वो सही है। प्रधानमंत्री मोदी, और क्या प्रधानमंत्री मोदी देश में जितने लोग भी हैं वो बाबा साहब अंबेडकर की सभी इंटेलेक्चुअल, सभी लोग उनकी बहुत रेस्पेक्ट करते हैं, क्योंकि उन्होंने हमारे देश के लिए बहुत कुछ करा, ठीक है। और सबसे बड़ा उनका कंट्रीब्यूशन था कॉन्स्टिट्यूशन, जो कि एक बहुत बड़ी चीज है। He served as law and justice minister in the first cabinet of Jawaharlal Nehru. तो ये तो सही है कि ये फर्स्ट लॉ एंड आप कह सकते हैं जस्टिस मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू साहब की उसमें, परंतु इसमें यहां पर याद रखना पड़ेगा आपको कि जो हमारे अंबेडकर साहब हैं, अंबेडकर साहब, ठीक है, he lost in Bombay, he lost in Bombay Congress NS Kajrolkar in the 1952, ठीक है, जो जनरल इलेक्शन हुए थे 1952 में उसमें हार गए थे। Ambedkar became a member of Rajya Sabha, probably an appointed member, ठीक है। तो याद रखिएगा ये लोकसभा के नहीं थे, ये राज्यसभा के मेंबर थे। लोकसभा का चुनाव ये बॉम्बे से हार गए थे, ठीक है। अब he was awarded India's highest civilian honour of the Bharat Ratna in 1990, मतलब कि इनकी मृत्यु के बहुत बाद। तो तीसरा स्टेटमेंट भी क्या है आपका, सही है, ठीक है, याद रखिए। तो यहां पर हम लोग दूसरा क्वेश्चन देख रहे हैं। दूसरा क्वेश्चन है आपका सेंट्रल एशियन रीजन से, ठीक है। सेंट्रल एशियन रीजन जो है उनमें कौन कौन सी कंट्रीज आपकी आती हैं? तो सेंट्रल एशियन रीजन में क्या कजाकिस्तान आती है? तो यस, कजाकिस्तान आती है। किर्गिस्तान आती है, बिल्कुल आती है। यहाँ पे मंगोलिया आती है, तो मंगोलिया नहीं आती है। तजाकिस्तान आती है, बिल्कुल आती है। तुर्कमेनिस्तान आती है, उज्बेकिस्तान आती है, अफगानिस्तान नहीं आती है। मतलब कि थ्री और सेवन जो है वो आपके गलत है। तो जहां पर भी आपको थ्री दिखे उसको काटते चले जाओ, जहां पर भी थ्री दिखे काटते चले जाओ। और आपको ऑप्शन में क्या दिखेगा? आपको ऑप्शन में यहां पर मैंने करेक्ट कर दिया है, वन टू फोर फाइव सिक्स होगा आंसर। क्या होगा? वन टू फोर फाइव सिक्स। तो ऐसे आप देख सकते हैं यहां पर ये बना हुआ है, यहाँ कजाकिस्तान है, बहुत बड़ा लैंड है। कजाकिस्तान के साथ ही साथ आप देख सकते हो उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान इधर देख सकते हो, यहाँ किर्गिस्तान देख सकते हो, यहां पर तुम देख सकते हो तजाकिस्तान, ठीक है। तो ये जो रीजन है, ये रीजन कहलाता है आपका क्या? ये सेंट्रल एशिया का रीजन कहलाता है। तो यहां पर कंट्रीज दी हुई हैं, आप देख लीजिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर आते हैं तो यहां पर बात हो रही है क्या, cyclone Mandous is a slow moving cyclone that originate in the Arabian Sea. The name Mandous has been suggested by the United Arab Emirates, ठीक है। Bay of Bengal is more prone to cyclones than the Arabian Sea because vast low pressure is created over warmer sea surface temperatures, ठीक है। तो यहां पर तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं। अगर आपने साइक्लोन नहीं पढ़ा है तो ये तीसरा वाला तो आप बता ही नहीं पाओगे सही है कि गलत है। तो एक स्टैटिक है और दूसरा आपका क्या है, दो आपके करंट ओरिएंटेड है। तो चलिए इसको देख लेते हैं जल्दी से हम लोग। यहां पर साइक्लोन मेंडोस जो है वो बे ऑफ बंगाल में आता है, आया है, ठीक है, मतलब कि अरेबियन सी में नहीं आया है। तो पहला स्टेटमेंट जो था वो आपका गलत था, अरेबियन सी वाला। Name is given by United Arab Emirates, second statement आपका सही है। One of the main reasons for more cyclone in Bay of Bengal is because of higher sea temperatures, ठीक है, ये एकदम सही है। Being surrounded by land in three directions, the overall surface temperature is much higher than the Arabian Sea, which has a much longer stretch of water to its west and south. ठीक है, इसका कहने का मतलब सिंपल सा ही है, मैं आपको बता दे रहा हूं यहां पर मोटा मोटा जल्दी से। ठीक है, इस तरीके से आप देखेंगे तो यहां पर, ठीक है, ये है आपका Arabian Sea, this is you know Arabian Sea, ये आपका अरेबियन सी है इस तरीके से अरेबियन सी, और यहां पर आप देखेंगे तो बे ऑफ बंगाल है। अब बे ऑफ बंगाल में होता क्या है कि आपको मालूम है लैंड जल्दी आपका गर्म हो जाता है, ठीक है, तो ये लैंड आपका जल्दी गर्म हो जाएगा, ये इसके सराउंडिंग में लैंड है जो कि जल्दी गर्म हो जाते हैं, और लैंड जो गर्म करते हैं वो लैंड कंडक्शन के मीडियम से, ठीक है, कंडक्शन के मीडियम से क्या करते हैं, जो सरफेस वाटर है उसको भी गर्म कर देते हैं जो उसके कॉन्टैक्ट में आता है, जिसकी वजह से बे ऑफ बंगाल जो है वो ज्यादा गर्म हो जाता है और यहां पर कन्वेक्शन का प्रोसेस ज्यादा तेज हो जाता है। और जब आईटीसीजेड यहां फॉल करता है तो ट्रेड विंड्स आके यहां पर क्या बनाती हैं, यहां पर आपका क्या बनाती है, साइक्लोन्स बनाती हैं, जिनको ट्रॉपिकल साइक्लोन्स बोलते हैं। ठीक है, अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहां पर है अलग कमेटी पे 1979 में जो बना था, constituted by planning commission was formed for, किसके लिए बनाई गई थी अलग कमीशन? तो अलग कमीशन पॉवर्टी एस्टिमेशन के लिए बनाई थी, या रिव्यू करने के लिए गोदावरी रिवर के लिए बनाई गई थी, या एग्रीकल्चर फाइनेंस के लिए बनाई गई थी, या double farmer income, doubling farmer income के लिए बनाई गई थी। तो यहां पर आपका आंसर है क्या? यहां पर आपका आंसर है कि इसको जो बनाया गया था ये एग्रीकल्चर इकोनॉमिस्ट थे योगेंद्र के अलग, और फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर थे वो, ठीक है, जिनकी डेथ कब हुई थी? सिक्स दिसंबर 2022 को हुई है अभी हाल फिलहाल में। ठीक है, अलग कमेटी जो बनी थी वो किसके लिए बनी थी? पॉवर्टी एस्टिमेशन के लिए बनी थी। याद रखिएगा अलग कमेटी के बारे में आपको ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनकी डेथ हुई है तो यहां से क्वेश्चन आ सकता है आपका। ठीक है, he constructed a poverty line for rural and urban areas on the basis of nutritional requirements and related consumption expenditure. ठीक है, तो उन्होंने कहा जो गरीबी को हमें आंकना है, गरीबी को केवल और केवल खर्चे से हम आंक नहीं सकते हैं, हम कितना खर्चा वो खाने पे कर रहे हैं प्लस उनको न्यूट्रिशन कितना मिल रहा है उस पे हम गरीबी को आंक सकते हैं, पॉवर्टी को आंक सकते हैं। ठीक है, तो ये अलग कमेटी थी जिन्होंने पॉवर्टी एस्टिमेशन करा था। Poverty estimates for subsequent years were to be calculated by adjusting the price level for inflation. Price level for inflation, ठीक है, तो जो महंगाई होती है उसके हिसाब से इसको एडजस्ट करना रहता है। ठीक है, तो इसके बारे में आप एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। अब यहां पर बात आ रही है आपकी क्या एशियन एलिफेंट, एशियन एलिफेंट क्या क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ग्रेटर वन हॉर्न्ड राइनो क्या एंडेंजर्ड है, लेपर्ड क्या आपका वनरेबल है, टाइगर क्या आपका एंडेंजर्ड है। इनमें से कितने पेयर हैं जो आपके सही हैं? ठीक है, तो यहां पर हम लोग देखेंगे, यहां पर आपको पता चलेगा कि जो यहां पर आपका आंसर क्या होगा, एशियन एलिफेंट एंडेंजर्ड है, ग्रेटर वन हॉर्न्ड राइनो जो है वो आपके वनरेबल है, लेपर्ड भी वनरेबल है और टाइगर भी आपका क्या है, वो टाइगर एंडेंजर्ड है। मतलब कि यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपके दो सही हो रहे हैं केवल, ठीक है, तो only two pairs are correct. ठीक है, केवल दो पेयर जो है वो करेक्ट है आपके।
तो यहां पर अब हम देखते हैं क्या, यहां पर देखते हैं कि which of the following approves, approves के बारे में बात आ रही है, याद रखिएगा अप्रूव के बारे में बात आ रही है। Environmental release, environmental release of GM crops in India. यहां पर आपको दो टर्म याद रखते हैं, अप्रूव्स, दूसरा है एनवायरमेंटल रिलीज, और किसके बारे में, ऑब्वियस सी बात है जो हमारे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हैं उसके बारे में। तो कौन सा आंसर होगा, क्या जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमिटीज के लिए होगी, या मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर होगा, या food safety and standard authority of India होगा, या ministry of environment forest and climate change होगा। अब ये कई लोग गलत करेंगे प्रश्न, मैं इसको बता दूं आपको। The genetic engineering appraisal committee under the union environment ministry has recommended the environmental release of genetically modified mustard and it is approved for environmental release by Ministry of Environment, Forest and Climate Change. याद रखिएगा, it is approved for environmental release by Ministry of Environment, Forest and Climate Change. तो रिकमेंडेशन किसकी है? रिकमेंडेशन है यहां पर जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी की, लेकिन ये अप्रूव कौन कर रहा है? तो अप्रूव कर रहा है ministry of finance, ministry of sorry ministry of environment forest and climate change. ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर आप जानते हैं, इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, और 90% लोग इसको यहां समझेंगे ए, लेकिन इसका आंसर है डी। ये रिकमेंड करता है, अप्रूव फाइनल जो है ministry of forest climate change करते हैं, एनवायरमेंट वाले करते हैं। ठीक है, चलिए अब आगे आते हैं हम लोग यहां पर। Which of the following include air quality index? Which of the following include air quality index? तो यहां पर याद रखिएगा, क्या PM10 आता है हमारा, है ना, पार्टिकुलेट मैटर 10 क्या इसके अंतर्गत आता है, कार्बन डाइऑक्साइड इसके अंतर्गत क्या आता है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड क्या इसके अंतर्गत आता है, अमोनिया आता है, क्या लेड आता है। तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन से एयर क्वालिटी इंडेक्स में आते हैं। तो एयर क्वालिटी इंडेक्स में आप देखेंगे तो is acquired air quality index is acquired by measuring emissions of 8 major pollutants. यहां पर याद रखना है आपके कितने हैं, 8 मेजर पॉल्यूटेंट्स हैं। कौन कौन से हैं? तो यहां पर PM 2.5 और PM 10 है, तो PM 10 तो है यहां पर। उसके बाद ओजोन है, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, ठीक है, ना कि कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, लेड है, अमोनिया है, ये सारे जो हैं आते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब बहुत सिंपल सा हुआ कि हमारा जो सेकंड है कार्बन डाइऑक्साइड, वो कार्बन डाइऑक्साइड इसमें नहीं आएगा, बाकी सब आते हैं। ठीक है भाई, कार्बन डाइऑक्साइड तो नेचुरल प्रोसेस है, आप जानते हैं, हम लोग भी रिलीज करते हैं, पेड़ से भी रिलीज होता है, तो नेचुरल है, तो वो पॉल्यूटेंट में कभी भी कंसिडर नहीं करा जाता है। ठीक है, in India navy day celebrated on fourth December. ये चीज इंपॉर्टेंट है कि जो भारत में है ना इंडियन आपका नेवी डे होता है वो कब होता है? फोर्थ दिसंबर को होता है। टू कॉमेमोरेट्स, ठीक है, किस लिए, किस लिए? The launch of operation Trident against Pakistan during the Indo Pakistan war in 1971, launch of Python to attack on West Pakistan port city of Karachi in 1971, operation Cactus carried out during 1988 Maldives coup, या operation Vijay that led to the capture of Goa, Daman Diu and Anjediva island. ठीक है, कौन सा इसमें से है? तो यहां पर आपको मैं बता दूं कि Indian Navy Day is observed on fourth December to commemorate the courageous attack on the Karachi harbour during the Indo Pakistan war of 1971 by the Indian naval missile. ठीक है, याद रखिएगा कि कंडीशन बहुत अच्छी नहीं थी, कंडीशन बहुत अच्छी नहीं थी, तब भी इंडिया ने यहां पर अपना हार्ट बड़ा दिल दिखाते हुए अटैक करा और बड़ा दिल दिखाते हुए अटैक करके उन्होंने वहां पर बहुत ज्यादा पाकिस्तान को क्षति पहुंचाई। उसी के, उसी के उपलक्ष्य में फोर्थ दिसंबर को नेवी डे इंडिया में मनाया जाता है। ठीक है, यहां पर which of the following organisation release global wage report. ठीक है, ग्लोबल वेज रिपोर्ट कौन निकालता है? क्या वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालती है या इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन या वर्ल्ड बैंक या United Nations High Commissioner for Human Rights? तो यहां पर आपको मैं बता दूं कि इसका आंसर क्या है, the International Labour Organization ILO release two reports that gave an indication of the global employment scenario post pandemic. ठीक है, तो पोस्ट पैंडेमिक मतलब कि कोविड के बाद जो रिपोर्ट, जो एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो है उसके बारे में आईएलओ ने, ठीक है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने एक रिपोर्ट निकाली। इनमें से एक रिपोर्ट आपकी क्या है, the global wage report 2022-23, the impact of inflation and COVID 19 on wages and purchasing power, discuss the twin crisis, inflation and economic slowdown, which created a striking fall in real monthly wages around the world. ठीक है, तो यही बोला गया कि यार जो ऑब्वियस सी बात है, इतना भयंकर पोस्ट कोविड आपको, आप इमेजिन करिए कि पैंडेमिक से लोग उभर नहीं पाए हैं और उसी कारण क्या हुआ, उसी कारण जो है सैलरी में सबकी, वेजेस में सबकी कमी आई है। ठीक है, तो यहां पर जो आपका इक्विलियस स्पेसक्राफ्ट है वो डेवलप करा गया है किसके द्वारा, आपका यहां पर जाक्सा के द्वारा, मतलब जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी। तो ये स्टेटमेंट आपका सही है कि गलत? तो यहां पर ये बेसिकली सही है। Equuleus mission is planned orbital path on the second you know EML two, जिसको बोलते हैं हम अर्थ सन लैग्रेंज पॉइंट, ठीक है, लोकेटेड बियॉन्ड द सन। तो देखते हैं ये एक्चुअली जो हमारा है अर्थ सन है या इसका मतलब होता है अर्थ मून, ठीक है, we will see to it. तो यहां हम लोग देखते हैं पहला स्टेटमेंट आपका सही है, जैसे मैंने बताया ये जापान की एजेंसी जैक्सा है उसने बनाया है। दूसरा आप यहां पर देखेंगे तो दूसरा आपको यहां पर समझ में आएगा कि it is second earth moon Lagrange point and not earth sun, ठीक है, तो वो वहां पर गलत है, तो सेकंड स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है। अब हम आगे आते हैं यहां पर the cyclone, अच्छा साइक्लोन के ऊपर एक और क्वेश्चन आपका आ गया है। The cyclone warnings are issued by the IMD, मतलब कि Indian meteorology department in four stages, ठीक है, चार स्टेजेस में जो है वार्निंग दी जाती है। The Dvorak technique is used to estimate the tropical cyclone intensity based solely on visible and infrared satellite images. ठीक है, तो जो सैटेलाइट इमेजेस हमको मिलती हैं बेसिकली उसके आधार पे, उसके बेसिस पे यहां पर वार्निंग हम लोग देते हैं। थर्ड स्टेटमेंट है slow moving cyclone often carry fewer amount of rainfall than a fast moving cyclone. ठीक है, तो यहां पर आप देख लीजिए, यहां पर हम लोग अगर देखेंगे तो पता चलेगा जो साइक्लोन की वार्निंग है, है ना, are issued to state governments official in four stages. तो ये फोर स्टेजेस वाला कॉन्सेप्ट है, ये आपका कॉन्सेप्ट जो है ये तो सही है कि फोर स्टेजेस में दिया जाता है। The first stage warning is known as pre cyclone watch. क्या कहलाता है? प्री साइक्लोन वॉच, जो कि बहत्तर घंटे पहले दे दिया जाता है, बहत्तर घंटे पहले। ठीक है, जब बेसिकली आपका डेवलपमेंट हो रहा है साइक्लोन डिस्टर्बेंस का, उससे 72 आवर्स पहले दे दिया जाता है। ठीक है, in the North Indian Ocean it's likely intensification into a tropical cyclone and the coastal belt likely to experience adverse weather. तो ये बता दिया जाता है कि आपका इंडियन ओशन के नॉर्थ इंडियन ओशन में ये 72 आवर्स पहले बता दिया जाता है कि यहां पर खतरनाक साइक्लोन आ सकता है। ठीक है, सेकेंड स्टेज वार्निंग जो होती है उसको हम क्या बोलते हैं? साइक्लोन अलर्ट बोलते हैं, जो कि 48 आवर्स बिफोर दिया जाता है। ठीक है, इसके बाद थर्ड स्टेज में जो होता है इसको बोलते हैं साइक्लोन वार्निंग। ठीक है, जो कि 24 आवर्स पहले दिया जाता है। और आखिरी स्टेज में, आखिरी स्टेज में फोर्थ जो है उसको बोलते हैं पोस्ट लैंडफॉल आउटलुक। ठीक है, ये बेसिकली जो है ये बेसिकली 12 घंटे, 12 घंटे पे दिया जाता है। ठीक है, आ, दूसरी चीज ये समझ लीजिए कि स्टेज ऑफ वार्निंग जो आपकी है, यहां पर कुछ कलर भी हैं इससे रिलेटेड, तो वो कलर भी आपको मालूम होने चाहिए कौन कौन से कलर हैं। यहां पर आपका कलर है येलो, ठीक है, ऑरेंज और रेड। ठीक है, ये आपके कलर हैं। तो अब नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है चैट जीपीटी पे। ठीक है, जो आपका जीपीटी है ये क्या है और चैट जीपीटी क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। Chat GPT is a chat box that can answer follow up questions, admit its mistakes, challenge incorrect premises and reject inappropriate request. तो पहली बात तो इसको बोला जा रहा है कि ये क्या है, एक चैट बॉट है जो कि बहुत कुछ कर रहा है, जो कि डिफरेंट आपके जो नॉर्मल चैट बॉक्स होते हैं उससे कुछ ज्यादा कर रहा है यहां पर। ठीक है, chat bots operate with only set guidelines. ठीक है, तो आइए इसको देखते हैं हम लोग कि क्या सही है। तो यहां पर हम देखते हैं कि जो चैट बॉट हमारा है ये एलन मस्क की कंपनी है। ठीक है, ओपन एआई, उसने बनाया है बेसिकली चैट जीपीटी। ठीक है, और चैट जीपीटी एक चैट बॉक्स है जहां पर यूजर अपने क्वेरीज को पूछ सकता है और यहां पर जो प्लेटफॉर्म, ये जो प्लेटफॉर्म है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से उन क्वेश्चंस, उन क्वेरीज को आंसर कर सकता है। दूसरी चीज ये जो है it is very different you know from other artificial intelligence chatbots, क्योंकि ये आंसर करता है प्लस उसके बाद फॉलो अप क्वेश्चन भी पूछता है, ये अपनी गलतियों को एडमिट भी करता है, ये चैलेंज करता है इनकरेक्ट प्रीमाइसेस को। ठीक है, ये रिजेक्ट कर देता है इनअप्रोप्रिएट रिक्वेस्ट को, ये मतलब कुछ ज्यादा कर रहा है। ठीक है, दूसरी चीज, chat GPT is the latest technology in the generative pre trained transformer family. ठीक है, तो आपसे क्वेश्चन अगर आ जाता है कि जनरल आपका जीपीटी क्या होता है, तो याद रखिएगा जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफॉर्मर। ठीक है, ये आपको मालूम होना चाहिए। तो स्टेटमेंट हम वन हमारा सही है।
Chatbots operate in one of one of two ways, either via machine learning और विद सेट गाइडलाइंस। तो याद रखिएगा यहां पर हम लोग का सेकंड स्टेटमेंट जो था वो कह रहा था कि सेट गाइडलाइंस केवल होनी चाहिए, नहीं, मशीन लर्निंग भी आपकी एक चीज है, ठीक है, उससे भी आपको यहां पर चैटबॉट काम करता है, ठीक। तो सेट गाइडलाइंस वाले जो चीज होती है ना, वो आपने लिखा हेलो, तो उसमें सेट कर रखा आपने, प्रोग्रामिंग कर रखी है, वो हाई रिस्पॉन्स करेगा। लेकिन मशीन लर्निंग जो है वो आपके जो न्यूरल न्यूरल कोड होते हैं ह्यूमन ब्रेन में, उसकी मैपिंग करता है, वैसे काम करता है, उस टेक्नोलॉजी पे काम करता है, ठीक है। तो यहां पर यह याद रखिएगा जो मशीन लर्निंग चैटबॉट होता है ये बेसिकली आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क पे, जैसे कि हमारे ह्यूमन में, ह्यूमन ब्रेन में न्यूरल नोड्स होते हैं, उनसे इंस्पायर होकर बना हुआ है, ठीक है। तो आपका सेकंड स्टेटमेंट जो है वो गलत है। अब यहां पर आते हैं तमिलनाडु पुलिस ने, तमिलनाडु पुलिस के एक आइडल विंग है जिसने पहली बार, जिस पहली पुलिस यूनिट है जिसने क्या करा है, उसने मिंट करे हैं, क्या करे हैं मिंट, सोल बॉन्ड टोकन्स करे हैं, ठीक है। तो यहां पर सोल बाउंड टोकन जो है जिसको बोलते हैं एसबीटी, इसके बारे में बात करनी है। पहला स्टेटमेंट है कि जो हमारा एसबीटी है ये एक यूनिक ब्लॉकचेन एसेट है that can easily be moved और transfer to another blockchain wallet, ठीक है। पहली चीज इसमें कहा गया है कि ये इजीली मूव कराया जा सकता है, देखेंगे सही है कि गलत है, ठीक है। सोल बॉन्ड टोकन जो है ये जीरो मॉनेटरी वैल्यू होल्ड करता है, जीरो मॉनेटरी वैल्यू होल्ड करता है। तो आपस में ये कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं लग रहे हैं दोनों। तो यहां पर आप अगर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये एक परमानेंट एसबीटी जो है, सोल बाउंड टोकन जो है आपका, ये एक परमानेंट नॉन ट्रांसफरेबल आपका क्या है, टोकन है बेसिकली। तो ये क्या है, एनएफटी है, नॉन फंजिबल टोकन है आपके, that can not be, that can not be given away और taken from the private blockchain wallet. तो ट्रांसफर ये नहीं हो सकता है, ठीक है, याद रखिएगा यहां पर भी लिखा हुआ है नॉन ट्रांसफरेबल। दूसरी चीज जो आपका एसबीटी है, it is a unique blockchain asset that can not be bought, sold और moved to another blockchain wallet, यही चीज है। तो पहला स्टेटमेंट आपका क्या है, गलत है। SBT hold zero monetary value and can not be traded once issued to someone's wallet, ठीक है। तो इसके अंदर जीरो मॉनेटरी वैल्यू होती है और एक बार इसको इशू कर दिया तो फिर ये दूसरी जगह पे नहीं जा सकता। अब बात आती है which of the following best describe about the kilonova. Kilonova जो है एक एक्टिविटी है, ठीक है। यहां पर क्या है, स्पेसक्राफ्ट बिल्ड बाय जापान, या when binary neutron stars और the neutron star and black hole collide, an artificial moon created by China, extremely dense neutron stars that rotate extremely fast. यहां पर याद रखिएगा इसका सेकंड आंसर है जो बाइनरी न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन स्टार्स होते हैं आपका, या नॉर्मल न्यूट्रॉन स्टार्स होते हैं, जब ये ब्लैक होल के साथ कोलाइड करते हैं तो जो आपकी एक्टिविटी होती है उसे हम क्या बोलते हैं, किलो नोवा बोलते हैं, ठीक है। तो ये रेयर एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट है, ये जल्दी नहीं होता है, ठीक है। अभी recently a rare astronomical event reported a compact binary merger emitting long gamma ray burst, ठीक है। तो लॉन्ग गामा रे बर्स्ट निकला twinned with a kilonova emission, ठीक है, तो यहां पर किलोनोवा एमिशन भी हुआ, ठीक है। It was confirmed by India's largest optical telescope Devasthal optical telescope, जो कि कहां पर है? देवस्थल उत्तराखंड में है। Kilonova occur when two compact objects like binary neutron stars or a neutron star and a black hole collide, ठीक है। फिर उसके बाद है kilonova generated a GRB that lasted रफली 50 सेकेंड्स, ठीक। GRB are massive but extremely bright high energy short gamma radiation which get released when massive stars collapse और die in the universe. तो जब भी आपके बड़ी बड़ी कॉस्मिक स्टार्स जो होते हैं वो टकराते हैं तो आपका क्या निकलता है? गामा रेज निकलती हैं, ठीक है। या जब आपका स्टार खत्म होता है, एंड होता है, तब भी आपके ये गामा रेज निकलती हैं, ठीक है। चलिए अब यहां पर हमने बात करी क्या, कौंडिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, ठीक है। कौंडिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो आप यहां पर देख सकते हैं, आंध्र प्रदेश दिया हुआ है। चलिए ठीक है। देबरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को वेस्ट बंगाल दिया हुआ है और तुंगरेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को मध्य प्रदेश दिया हुआ है, ठीक है। तो यहां पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि यहां पर आपके केवल केवल कितने सही होंगे, केवल एक पेयर आपका यहां पर क्या होगा, सही होगा। क्यों सही होगा? क्योंकि देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो कहां पर है, उड़ीसा में है, ठीक है। जबकि तुंगरेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये Palghar district north Mumbai in Maharashtra है आपका, और कौंडिन्य जो है वो आंध्र प्रदेश में सही है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये वाला केवल आपका सही है, only one pair is correct, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम लोग बिम्स्टेक के बारे में बात कर रहे हैं यहां पर, ठीक है। पूछा गया है कि कौन सी कंट्री इसमें बिम्स्टेक में नहीं है, तो भूटान है, नेपाल है, बांग्लादेश है, थाईलैंड है, म्यांमार है। मलेशिया और पाकिस्तान जो है ये बिम्स्टेक में नहीं है आपकी। तो आंसर क्या हो जाएगा, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो यहां पर है कोई, ये ऑप्शन है, ऑप्शन ए आपका हो जाएगा वन टू थ्री फोर फाइव आपका ऑप्शन हो जाएगा। Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, जिसको बिम्स्टेक बोलते हैं, is a regional organisation that was established on six June 1997 with the signing of the Bangkok Declaration. Bangkok Declaration मतलब कि थाईलैंड में बैंकॉक है। Initially as BISTEC, initially as BISTEC, इसमें कौन कौन से थे? बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका, थाईलैंड, ठीक है। ये थे जिसको हम क्या बोल रहे थे, बिस्टेक बोल रहे थे हम लोग, ठीक है। The organisation is now known as BIMSTEC, क्योंकि इसमें हमने क्या जोड़ लिया, म्यांमार को भी जोड़ लिया है। कब? 22 दिसंबर 1997 में। और भूटान को और नेपाल को हमने कब जोड़ा है? भूटान और नेपाल को इसमें जोड़ा है हम लोग ने फरवरी 2004 में। मेंबर्स आप देख सकते हैं यहां पर क्या है, थाईलैंड है, म्यांमार है, श्रीलंका है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, ठीक है। ये आपकी कंट्रीज यहां पर बिम्स्टेक में है।
अब बात करते हैं हम लोग जीरो आवर की यहां पर, ठीक है। जीरो आवर आप जानते हैं पॉलिटी से, कॉन्स्टिट्यूशन से, हमारे पार्लियामेंट से रिलेटेड है। तो यहां पर लिखा हुआ है zero hour is mentioned in the rules of procedures and conduct of business of Lok Sabha. क्या सही में लिखा हुआ है रूल्स ऑफ प्रोसीजर्स में? देखते हैं, ठीक है। Zero hour is the first hour of the Lok Sabha session where members can raise issues of urgent public importance. सही में क्या ये पहला आवर होता है, पहला घंटा होता है? ठीक, ये भी देखेंगे हम लोग। For raising matters during the zero hour, MPs give notice before 10 AM to the chairman on the day of the sitting, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं जीरो आवर के बारे में। कई बार जीरो आवर में क्वेश्चंस आते हैं आपके। तो zero hour is not mentioned in the rules of procedure, पहली चीज, इसका मतलब स्टेटमेंट वन जो है आपका इनकरेक्ट है। Thus it is an informal device available to MPs to raise matters without any notice in advance. Without any notice मतलब 10 डेज नोटिस इन एडवांस, ये प्रायोरिटी, हाई प्रायोरिटी मैटर होते हैं। Zero hour is the time gap, देखिए याद रखिए, zero hour is the time gap between the end of question hour and the beginning of regular business, and the beginning of regular business. It starts immediate after the question hour of the Lok Sabha session where member can raise issues of urgent public importance. इसका मतलब ये पहला आवर नहीं होता है लोकसभा सेशन का, ठीक है, ये क्वेश्चन आवर के ठीक बाद होता है। तो दूसरा स्टेटमेंट इसका गलत था। For raising during, for raising matters during the zero hour, MPs give notice before 10 AM to the chairman on the day of sitting, ठीक है। तो जिस भी डे ऑफ सिटिंग जो भी चेयरमैन होता है उनको 10 बजे से पहले नोटिस दे दी जाती है। Zero hour usually used to raise matters that are urgent and can not wait for the notice period required under procedure. तो ये सही बात है, ये बहुत अर्जेंट मैटर है, तुरंत बवाल हुआ। सोचिए आपका, अ, लोकसभा सेशन चल रहा है और उसी से पहले है ना आंदोलन हो गया किसान बिल का, तो किसान बिल पे जो है डिस्कशन यहां पर होना चाहिए जीरो बिल पे, जीरो आवर में, ठीक है। With reference to monetary policy committee MPC consider the following statements. तो जो एमपीसी है, मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी है, उसके बारे में यहां पर देख लीजिए आप। RBI act 1934 empowered central government to constitute 6 member monetary policy committee. देखते हैं सही है कि नहीं है। The chairperson of MPC has power to cast second vote in the case of tie. तो क्या सही में ऐसा होता है कि मॉनेटरी पॉलिसी का जो चेयरपर्सन होता है उसके पास एक पावर होती है, कब? सेकेंड वोट की in case of tie, tie करने में उसके पास पावर होती है। The MPC is required to meet every month at once. तो क्या सही में एट वंस होता है एवरी मंथ? चलिए देखते हैं हम लोग। यहां पर अगर हम लोग देखेंगे तो section 45 ZB of the amendment RBI Act 1934 provides for an empowered 6 member monetary policy committee to be constituted by the central government by the notification in the official gazette. तो ये तो सही है कि 6 मेंबर की कमेटी है, तो पहला स्टेटमेंट आपका एकदम सही है। ये दिया हुआ है, कहां दिया हुआ है? 45 ZB of RBI Amendment Act 1934 में दिया हुआ है।
Governor of the Reserve Bank of India, याद रखिए governor of the Reserve Bank of India, chairperson ex officio, ठीक है। ये क्या होता है आपका, जो governor of the Reserve Bank है वो क्या होता है, इसका चेयरपर्सन है, है ना, और आप कह सकते हैं एक्स ऑफिशियल है ये, मतलब कि ये हमेशा आपका बाय डिफॉल्ट रहेगा। Each member of the MPC has one vote and in the event of equality of vote the governor has the second और कास्टिंग वोट। तो यही सही बात है, जो चेयरपर्सन है, चेयरपर्सन जो है आपका सेकंड, जब भी कोई ऐसी बात आएगी तो उसमें सेकंड वोट डाल सकता है। MPC determines the policy repo rate required to achieve the inflation target. The MPC is required to meet at least 4 times in a year. The quorum for the meeting of MPC is 4 members. ठीक है, तो यहां पर जो तीसरा स्टेटमेंट है वो एकदम गलत है। एमपीसी के बारे में अगर बात करें, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में अगर हम लोग बात करें, तो एक चीज याद रखिएगा कि इन्फ्लेशन के लिए ये, ये साल में 4 बार मिलते हैं और एटलीस्ट 4 मेंबर इसमें होने चाहिए, तभी ये मीटिंग आपकी प्रोसीड करेगी। ठीक है, तो ये इसकी बात आपको यहां पर दी हुई है। इसका मतलब आपका ऑप्शन क्या सही होगा, ये वाला और ये वाला सही होगा, ये गलत हो गया, इसका मतलब 1 एंड 2 आपका करेक्ट है। ठीक है, चलिए अब हम लोग बात करते हैं यहां पर global north and global south is sometime mention in the news, which of the following countries included in global north. तो ग्लोबल नॉर्थ में हम यहां देखते हैं, क्या कनाडा है यहां पर, क्या रशिया है, क्या चाइना नहीं है, क्या ऑस्ट्रेलिया है, क्या न्यूजीलैंड है, क्या इंडिया नहीं है। तो यहां पर आपको देखना पड़ेगा, जब हम बात कर रहे हैं ग्लोबल नॉर्थ की तो यहां पर आप बहुत बार गलती करते हैं। देखिए क्यों गलती करते हैं आप, पढ़िए। यहां पर लिखा हुआ है global north, richer countries are almost all located in northern hemisphere with the exception of Australia and New Zealand. ठीक है, तो जब हम बात कर रहे हैं ग्लोबल नॉर्थ की, इसका मतलब हम, हम बात कर रहे हैं अमीर कंट्रीज की। ठीक है, global south poorer countries are mostly located in tropical region and in the southern hemisphere. ठीक है, तो ज्यादातर जो गरीब देश हैं वो कहां पर है, गरीब देश हैं आपके जहां पर झुंझलाती हुई धूप पड़ती है, गर्मी पड़ती है, या आप अगर जहां पर बहुत ज्यादा वाटर है, ठीक है, जहां पर बहुत ज्यादा ओशन है, सदर्न हेमिस्फीयर वहां पर है। They are demarcated by brand line. It was developed in 1980 to show how the world was geographically split into relatively rich and poor nation. तो यहां पर याद रखिएगा, जब हम बात करते हैं किसकी, जब हम बात करते हैं ग्लोबल नॉर्थ के बारे में, जब हम बात करते हैं यहां पर ग्लोबल नॉर्थ के बारे में, तो आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि इसमें 1 2 4 5, ठीक है, चाइना और इंडिया नहीं है, बाकी ऑस्ट्रेलिया भी, न्यूजीलैंड भी, रशिया भी, कनाडा भी, ये सब ग्लोबल नॉर्थ में। ग्लोबल नॉर्थ मतलब रिच कंट्रीज, ग्लोबल नॉर्थ मतलब क्या है, बेसिकली रिच कंट्रीज है। ठीक है, तो ग्लोबल नॉर्थ इसको ज्योग्राफिकली हम नहीं देखेंगे, ज्योग्राफिकली देखेंगे तो यहां पर गलत करके आंसर आ जाएंगे। ठीक है, चलिए अब इसके बाद हम लोग देखते हैं यहां पर हमारा फोर्टी थर्ड क्वेश्चन बात कर रहा है, sea ice mostly reflects sunlight whereas ocean water absorbs more of the sun's energy.
फिर दूसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा है, यहां पर बोला है जो सी आइस होता है हमारा समुद्र में, जैसे आर्कटिक ओशन में आइस है, वो आइस क्या कर रहा है, वो रिफ्लेक्ट कर दे रहा है सनलाइट को ज्यादातर, जबकि जो पानी होता है, ओशन वाटर होता है, वो क्या करता है, वो एब्जॉर्ब करता है आपका, ठीक है। वहीं अगर हम लोग बात करेंगे ब्यूफोर्ट जायर के बारे में, is one of the major ocean current in the Arctic Ocean. तो देखते हैं ब्यूफोर्ट, ब्यूफोर्ट सी कहां पर है, तो वो आप सबको मालूम होना चाहिए आर्कटिक ओशन में। तो ब्यूफोर्ट जायर जो है, क्या जायर मतलब क्या होता है, जायर मतलब कि ऐसा रीजन, ऐसा रीजन जिसके चारों ओर क्या हो, जिसके चारों ओर पानी चल रहा हो और बीच में आपका क्या बना हो, जायर। जैसे आपने एक ग्लास लिया और ग्लास में आप क्या करते हैं, चम्मच से हिला देते हैं तो पानी में एक भंवर सा दिख जाता है ना, वैसे ही कुछ जायर है कि इधर से आपका वाटर मूव कर रहा है, इधर से वाटर मूव कर रहा है, बीच वाला पार्ट जो है, बीच वाला पार्ट आपका शांत पड़ा हुआ है, ये गोल गोल घूम रहा है, इसको जायर बोलते हैं हम लोग। जैसे कि सरगासो जायर है हमारा अटलांटिक ओशन में, ठीक है, नॉर्थ अटलांटिक ओशन में। यहां पर आप देख सकते हैं पहला आपका स्टेटमेंट जो है, पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि while sea ice is mostly white and reflect sunlight, ocean water is darker and absorb more of the sun's energy. तो ये स्टेटमेंट तो आपका क्या है, एकदम सही है। A decline in Arctic albedo, यही बात है जिसपे ये आपका न्यूज आया है। आर्कटिक का अल्बिडो बहुत ज्यादा था। आर्कटिक अल्बिडो क्यों ज्यादा था? क्योंकि सारा आइस आइस था, आइस ज्यादा होता है, अल्बिडो मतलब होता है the amount of rays which are reflected, वो सनलाइट, वो सूर्य का प्रकाश जो क्या होता है, रिफ्लेक्ट हो जाता है, उसको हम बोलते हैं क्या, अल्बिडो बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि उसमें डिक्लाइन आया है और ये एक की कंसर्न है, एक बहुत ही बड़ा मुद्दा है, ठीक है, अमंग साइंटिस्ट, ठीक है। Since summer Arctic sea ice cover began shrinking in recent decades, तो पिछले कुछ डिकेड से, पिछले कुछ दशकों से इसका जो साइज है वो श्रिंक हो रहा है, ओशन वाटर ज्यादा आ रहा है, ठीक है। The Beaufort Gyre is one of the major ocean currents in Arctic Ocean, इसका मतलब दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। It is रफली located north of the Alaska and Canadian coast, ठीक है। The gyre sets the ocean temperature and salinity over a large portion of the Arctic, which impacts how the ocean and atmosphere interact with each other. तो जायर जो होता है वो क्या होता है, बेसिकली पानी को कोने की तरफ फैला देता है, बीच में वो चलता रहता है। आपने देखा होगा चम्मच से अगर आप पानी को घोल देते हैं तो पानी क्या होता है, पानी इस तरीके से ऊपर उठ जाता है और चारों ओर घूमने लगता है, वही जायर का काम है, तो साइड में फैला देता है, यही बात ये कर रहा है, ठीक है। तो ये अपने साथ केवल और केवल पानी को तो फैलाएंगे नहीं, उसके साथ जो टेम्परेचर है, है ना, और जो सैलिनिटी है, नमक है पानी में, उसको भी तो ओशन के पानी को फैलाएगा, राइट। अब आ जाते हैं हम लोग फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन में। ये बात कर रहा है यहां पर जी ट्वेंटी के बारे में। The G twenty forum was established in 1999 by the finance ministers and central bank governors of countries who is the member of G seven. तो जो जी सेवन के फाइनेंस मिनिस्टर्स थे, ठीक है, और सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स थे, ऐसा बोला जा रहा है कि उन्होंने बनाया जी ट्वेंटी, ठीक है। India will convene the G twenty leaders summit for the third time in the country in 2023। सही में क्या है, तीसरी बार है, ठीक है। Troika is a grouping within G twenty that consist of the current, previous and upcoming presidencies for G twenty.
Only. ठीक है, तो आइए देख लेते हैं, यहां पर तीन चीजों के बारे में बात है कि तीनों चीजों में क्या आपका आ, सही है। तो आपको यहां पर देखने को पता चलेगा, ठीक है, कि क्या सही है यहां पर। तो हम लोग देखते हैं, the G twenty forum established in 1999 by the finance minister and central bank government और governors of seven countries, that is Canada, France, Germany, Italy, Japan and UK and the US after meeting in Washington DC. The uniting factor was the 1997-1998 financial crisis that hit East Asia and Southeast Asia in particular. तो भैया इन्होंने कहा यार ऐसा है, ये हमारी जो इकोनॉमी है ये अब दूसरी कंट्रीज पे भी तो निर्भर कर रही है, ये ईस्ट एशिया की जो कंट्रीज हैं या एशियन जो कंट्रीज है उस पर भी निर्भर कर रहा है। तो सोचिए जी सेवन और जो आपकी रिच कंट्रीज थी उनको, उनकी इकोनॉमी हैम्पर हो गई किसकी वजह से, ग्लोबलाइजेशन की वजह से, क्योंकि उनकी इकोनॉमी जो है दूसरी कंट्रीज पे भी डिपेंड करती थी। और इसलिए यहां पर जो फाइनेंशियल क्राइसिस आया nineteen seven, nineteen ninety seven और नाइनटी एट में, उसकी वजह से इनको 1999 में क्या करना पड़ा, जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी बनाना पड़ा। ठीक है, जी ट्वेंटी ऑब्वियस सी बात है कि ट्वेंटी इसमें इंटर गवर्नमेंटल कंट्रीज हैं। ठीक है, अच्छा पहले बात कर लेते हैं Canada, France, Germany, Italy, Japan and UK and the US member are of G seven, ये जी सेवन के मेंबर्स हैं। G twenty is a group of twenty, ये क्या है, इंटर गवर्नमेंटल फोरम है comprising 19 countries and the European Union. तो इसमें 19 कंट्रीज हैं प्लस जो आपका यूरोपियन यूनियन है जिसमें बहुत सारी कंट्रीज आ जाती हैं, वो यहां पर क्या है जी ट्वेंटी में सम्मिलित होता है। अर्जेंटीना इसमें है, ऑस्ट्रेलिया है, ब्राजील है, देखो सीक्वेंस में दिया हुआ है, अर्जेंटीना, ए से अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, बी से ब्राजील, सी से कनाडा, चाइना, एफ से France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Korea, Turkey जिसको तुर्की है जिसका नाम हो गया है अब, ठीक है, United Kingdom and United States plus EU. तो ये 20 कंट्रीज हैं। जी सेवन आपको याद होनी चाहिए कौन सी कंट्रीज हैं, और आपको जी ट्वेंटी भी कंट्रीज याद होनी चाहिए। इतनी बेसिक रिक्वायरमेंट है सिविल सर्विसेज में। The G twenty member represents 85% of the global GDP, over 75% of the global trade and about two third of the world population. समझ रहे हो, मतलब कि पूरे विश्व में जो ये 20 कंट्रीज हैं वो आपका जितना भी ग्लोबल जीडीपी है उसका 85% इन्हीं 20 कंट्रीज से आता है, मतलब ये टॉप 20 आपकी कंट्रीज है। ठीक है, it aims to secure global financial stability by involving middle class income countries. ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, सिक्योरिटी किसको देनी है, मिडिल क्लास इनकम कंट्रीज को देनी है। The group does not have a permanent secretariat, तो ये इंपॉर्टेंट बात है कि इसका कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है, कोई आपका इसका स्थायी सचिवालय नहीं है। The presidency is supported by, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, पढ़ लो, द प्रेसिडेंसी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट लाइन है। The presidency is supported by troika, previous, current and incoming presidency. ठीक है, during India's presidency the troika will comprise Indonesia, India, Brazil respectively. ठीक है, तो प्रीवियस क्या हो गया आपका इंडोनेशिया, करंट हो गया आपका इंडिया अगले साल, और ब्राजील आपका अपकमिंग। ठीक है, ये प्रेसिडेंसी के बारे में बात है। मतलब कि ट्रॉयका अगर आपसे कोई पूछा जाए तो तीन, ट्रॉयका मतलब तीन। पहले कौन था, इसके बाद अभी करंट में कौन है और उसके आगे कौन रहेगा, तो याद रखिएगा इंडोनेशिया था, इंडिया रहेगा और आपका ब्राजील आगे रहेगा। ठीक है, यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं अगर, तो यहां पर बात कर रहे हैं when there is a lack of quorum in the Supreme Court, the CJI can appoint a retired जज of the Supreme Court bench as ad hoc जज। ठीक है, पहला स्टेटमेंट ये कह रहा है। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है एडहॉक जज is appointed only after getting consent from the president of India. ठीक है, ये दो स्टेटमेंट है। तो यहां पर अगर आप याद करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि एडहॉक जज is appointed when there is a lack of quorum, the CJI can appoint a जज of high court to the Supreme Court bench. ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हैं, ठीक, यहां पर आप देख सकते हैं कि क्या बात बोली गई है। यहां पर बोला गया है कि कुछ उल्टा, जो कि ये स्टेटमेंट को क्या कर देगा, गलत कर देगा। ठीक है, आ, इसके बाद क्या बोला गया है देख सकते हैं, such a step can be taken only with the prior permission of the president and consultation with the chief justice of the concerned high court. ठीक है, Chief Justice of India can request a retired जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट और अ रिटायर्ड जज of the high court to act as a जज of the Supreme Court for a temporary period. He can take this step after getting consent from the President of India and also of the person to be appointment. ठीक है, इसका मतलब क्या है, आपका पहला स्टेटमेंट जो है वो गलत है और दूसरा स्टेटमेंट जहां पर जो बात बोल रहा है क्या कि एडहॉक जज जो होते हैं it is appointed only after getting consent from the President of India, और ऑब्वियसली बात है जिसको अपॉइंट करा जा रहा है उससे भी कंसेंट लेना है, उसकी भी परमिशन लेनी है। तो स्टेटमेंट सेकंड आपका सही है, पहला स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, अब बात करते हैं यहां पर किसके बारे में, इलेक्शन कमीशन के बारे में बात करते हैं। तो election commission, according to election commission rules, ठीक है, अभी चुनाव हुए हैं आप जानते हैं, election commission rules, a party gets national status, national status पे कई बार क्वेश्चन आता है, if it is recognised as a state party in four states. ठीक है, पहला स्टेटमेंट ये है कि भैया अगर चार स्टेट में तुम स्टेट पार्टी के तौर पे हो, ठीक है, तो आप क्या कहलाएंगे, नेशनल पार्टी कहलाएंगे। दूसरा, as of now there are eight national parties in the country including National People's Party Meghalaya. ठीक है, तो नेशनल पीपल्स पार्टी जो मेघालय की है वो भी इसमें है। A party would be recognized as state party only if it has won three percent of the seats in legislative assembly. तो आपके जो विधानसभा के चुनाव होते हैं, अगर उसमें आपने तीन परसेंट जो आपकी सीट है उस विधानसभा की अगर आपने जीत ली है तो आप उस स्टेट की पार्टी कहलाते हो। ठीक है, during general election of legislative assemblies. ठीक है, और आपको अगर यहां पर बोला गया है आपको अगर बनना है क्या नेशनल पार्टी, तो आपको स्टेट पार्टी चार राज्यों में होनी चाहिए। मतलब कि आपकी जो सीट्स हैं चार राज्यों में तीन परसेंट सीट आपको अलग अलग चार राज्यों में जीतनी होनी चाहिए। तो आइए इसको देख लेते हैं, इसका डिस्क्रिप्शन समझ लेते हैं। यहां पर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा जो पार्टी है नेशनल पार्टी कब बनती है। नेशनल पार्टी बन सकती है अगर उसके पास टू पर, टू परसेंट सीट वो जीत जाती है किसमें, लोकसभा में। मतलब कि 11 seat from at least 3 different state. ठीक है, अगर वो 11 सीट जीती है, तीन अलग अलग राज्यों से लोकसभा की सीट जीती है, तो वो क्या कहलाएगी? वो नेशनल पार्टी बन जाएगी। It has polled 6% of votes in 4 states in addition to winning 4 Lok Sabha seat, है ना, ये भी आपका है। It has been recognised as a state party in 4 और मोर स्टेट्स, तो पहला स्टेटमेंट आपका सही हो गया, ये भी सही है। A party would be recognized as state party, state party कैसे बनेगी? तो if it has won 3% of seats in the legislative assembly of the state, subject to a minimum of 3 seats, ठीक है, during general election of legislative assembly election, तो ये भी सही स्टेटमेंट है। It has won one Lok Sabha seat for every 25 Lok Sabha seat allocated for the state during the Lok Sabha general election. तो आपके जो सीट्स हैं, जो आपके राज्य हैं, ठीक है, उस राज्य में अगर 25 सीट हैं आपके लोकसभा की, और उन 25 सीटों में हर 25 सीट पे आप एक लोकसभा सीट जीत रहे हैं, मतलब कि 75 अगर हैं आपके वहां पर, ठीक है, सीट्स, तो आप वहां पर 3 अगर लोकसभा सीट जीत रहे हैं तो भी आप क्या बन जाएंगे? स्टेट पार्टी बन जाएंगे। ठीक, दूसरा है it has polled a minimum of 6% of votes in a state in addition to winning 1 Lok Sabha और 2 legislative assemblies at a general election of Lok Sabha और लेजिस्लेटिव असेंबली। दूसरा ऐसा भी है कि यहां पर अगर इनके पास 6% वोट आ जाएं, किसके थ्रू आ जाएं, यहां पर कंडीशन है कि एक लोकसभा सीट और दो आपके क्या हो, या तो दो, एक लोकसभा सीट में या दो राज्यसभा सीट में आप, या सॉरी आपके विधानसभा सीट में आ जाएं, तो ये क्या बन जाएगी, ये आपकी स्टेट पार्टी बन जाएगी। अभी अगर आप बात करेंगे तो बीजेपी, बीएसपी, कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, ठीक है, नेशनलिस्ट कांग्रेस, सीपीआई, सीपीएम और नेशनल पीपल्स पार्टी मेघालय, ये जो है आपकी क्या है, ये 8 आपकी ऐसी नेशनल पार्टीज हैं जो हमारी भारत देश में हैं। ठीक है, after securing nearly 13% of the vote share and 5 seats in Gujarat assembly election, AAP is also, AAP is also to fulfil the criteria to become a national party. ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। तो अब यहां पर हमारा लास्ट क्वेश्चन हम देख रहे हैं, हमारा लास्ट 48 क्वेश्चन है, जिसमें बात करें 2 volcanoes in the Kamchatka peninsula erupted. Kamchatka peninsula is a part of which country? ठीक है, तो ये बड़ा ही फेमस कंट्री है, क्या कनाडा है, रशिया है, साउथ कोरिया या अर्जेंटीना है? तो यहां पर आप जानते हैं रशिया में कमचटका पेनिनसुला पड़ता है। Kamchatka peninsula is a 1250 kilometre long peninsula in the Russian Far East. ठीक है, रशिया में पड़ता है ये। The Pacific Ocean and the Sea of Okhotsk made up the peninsula's eastern and western coastline respectively. ठीक है, तो ये आपका जो देख रहे हैं आप यहां पर, ये आपको मैं हाईलाइट कर दे रहा हूं, दिस इज कमचटका। ठीक है, ये कमचटका है। ठीक, इस तरफ आप देखेंगे तो यू हैव बेरिंग सी, यहां पर आप देखेंगे तो बेरिंग सी है, या इसको बोलते हैं क्या, पैसिफिक ओशन, और इधर है आपका सी ऑफ अखोत्स्क। ठीक है, ये है, तो इनके बीच में आपका कमचटका पेनिनसुला है और यहीं पर आपके जो है रिसेंटली दो वोल्केनो इरप्ट हुए हैं। ठीक है, तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। Thank you from my side, और आई होप ये जो आपके साथ मैंने क्वेश्चंस डिस्कस करे हैं ये आपके current affairs के रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you, take care, bye bye.